प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का ADDA247 पर। आपका स्वागत है आपके इस ultimate batch for IBPS RRB pre exam 2019 के ऊपर। इस बैच का नाम ultimate खासतौर पे इसलिए रखा गया है क्योंकि इसके लिए ADDA247 ने अपनी बेस्ट टीम को साथ में लगाया है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा बेसिक आपको मैं एग्जाम के पहले बारे में बता देता हूँ। इसमें आपके दो सेक्शंस जो पूछे जाएंगे वो दोनों सेक्शंस हैं आपके, वो हैं आपके एक Maths का सेक्शन और एक Reasoning का सेक्शन, जिसमें आपका Maths का 40 क्वेश्चंस आएगा एंड 40 क्वेश्चंस जो हैं वो 40 मार्क्स के पूछे जाएंगे। And Reasoning the other thing, the other is Reasoning, इसमें भी आपके 40 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो आपके 40 मार्क्स के हैं। इन टोटल 80 क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करने के लिए कुल मिलाकर 45 मिनट्स का टाइम आपको एग्जाम में मिलने वाला है। इसके बारे में लास्ट सेशन में शायद सर ने आपको एक्सप्लेन कर ही दिया होगा, जो Reasoning के टीचर हैं उन्होंने आपको एक्सप्लेन कर ही दिया होगा। फिर भी मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ इसमें देना चाह रहा हूँ ताकि एक फ्लो में सेशन आपका आ जाए। बच्चों, मेरी तरफ से सबसे पहली बात जो आपके लिए सजेशन ये है कि ये 80 क्वेश्चंस 45 मिनट्स में जो अटेम्प्ट करना है, इसके लिए आपको टाइम मैनेजमेंट सबसे पहले देखना है कि आपको मैक्सिमम क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने हैं और कम टाइम के अंदर। तो ये जब भी पॉसिबल है कि आपके पास बेस्ट मेथड्स हों और उनको सॉल्व करने के लिए बेस्ट ट्रिक्स, बेस्ट शॉर्टकट्स आपके पास मिले। बच्चों, मेरे पास जो सेशन है वो आपको मैं Maths पढ़ाने वाला हूँ। Maths की ऐसी ऐसी चीजें मैं आपको इंट्रोड्यूस करूंगा जिससे आपके क्वेश्चंस जो आप बहुत डिफिकल्ट फील करते हो वो आपके बिल्कुल आसान हो जाएंगे। बच्चे, बहुत एक्सपेक्टेशन लेकर के आप ADDA247 के साथ जुड़े हैं, वो सारी एक्सपेक्टेशंस आप बनाए रखो। मेरी भी कुछ एक्सपेक्टेशन आप सभी से है कि आप सेशंस को रेगुलर अटेंड करो और सेशंस का रिवीजन डेली आपको करना है। और बच्चे, मेरे को ये अच्छे से पता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स बिल्कुल बेसिक से सीखने की इच्छा रखते हैं, क्योंकि Maths से बहुत सारे बच्चों की शुरू से ही दुश्मनी रही होती है। बहुत सारे बच्चों का अच्छा भी रहा होता है Maths, बट मैं इसको बेसिक से सिखाऊंगा ये मान करके कि आपको इसके अंदर बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। Whatever the doubt is there, you must mention in your uh, comment box in the questions, so such that I can see and I can <clears throat> give you the better explanation. So let us start with the topic which is Basic for addition, subtraction, BODMAS, square, cube. एक बहुत अच्छे ट्रिक के साथ मैं शुरू करूंगा इसको। आपको अभी तक बहुत परेशानी आती है स्क्वायर फाइंड आउट करने में। It is very difficult to find out the square of a big number and because of this, जिसकी वजह से आपके एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस रुक जाते हैं। Let us start. एक नंबर, एक अच्छा सा नंबर लेते हैं, 79 का स्क्वायर। <clears throat> 79 का स्क्वायर, इसको फाइंड आउट अगर करना है तो इसके लिए बच्चा जो इसका स्टार्ट करेगा 79 मल्टीप्लाई 79 लिख करके करता है, 9 9 81, इस तरह से इसको प्रोसीड करते हैं। अगर हम इसको प्रोसीड इस तरह से करेंगे तो टाइम बहुत कंज्यूम होने वाला है। तो आपको मैं एक बहुत अच्छी ट्रिक देने वाला हूं जिससे आपका स्क्वायर, जो बेसिक आपका 99 तक स्क्वायर आपको अगर पता है तो it will be easy for you to calculate the questions. So इसका मैं एक आपको जो ट्रिक सिखाने वाला हूं वो है 79 का स्क्वायर अगर आपको निकालना है तो 9 का स्क्वायर will be 81 and square 7 का स्क्वायर will be 49। It mean कि मैंने दोनों डिजिट्स का अलग-अलग स्क्वायर निकाला, 9 स्क्वायर 81, 7 स्क्वायर 49। नेक्स्ट, अब आपको मल्टीप्लाई करना है 7 9 जा 63, 63 2 जा 126। Three steps, then the solution you will get easily. The first is 9 square 81, 7 square 49, then 7 into 9 into 2 is 126. आपको राइट साइड से एक स्पेस छोड़ करके 126 लिख देना है। इसको ऐड कर दीजिए। This is 6241 is the answer. तो 79 का स्क्वायर आपको समझ आया होगा, 9 स्क्वायर 81, 7 स्क्वायर 49, then 7 9 जा 63 इंटू 2 कर दिया तो 126, राइट साइड से एक स्पेस छोड़ करके 126 लिख दो, 6241 is the answer. Then come to the next example, let us take 46 का स्क्वायर। 46 के स्क्वायर से सीखते हैं। मैं पांच सात एग्जांपल कराऊंगा जिससे आपको ये बात बिल्कुल क्लियर हो जाएगी कि मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ। 46 का स्क्वायर करेंगे तो 6 का स्क्वायर विल बी 36, 4 का स्क्वायर will be 16। The next is 4 6 जा 24, 2 जा 48। तो आपको राइट साइड से एक स्पेस छोड़ करके इसको ऐड करना है, इसको ऐड कर दीजिए। This is 2116, right? Come to the more examples. 57 का स्क्वायर अगर आपको निकालना है, 7 का स्क्वायर 49, 5 का स्क्वायर 25, 5 7 जा 35, 2 जा 70, इसको ऐड करेंगे 4 9, यहां से कितना हो गया 32, 49 is the answer for this.
एक एग्जाम्पल ऐसा जिसमें आपका फर्स्ट डिजिट आपको सिंगल डिजिट देगा, जैसे 28 का स्क्वायर अगर आपको फाइंड आउट करना है, जो कि बहुत बड़ा नंबर नहीं है। 28 का स्क्वायर अगर आपको निकालना है तो 8 का स्क्वायर विल बी 64, 2 का square will be 4, but you will have to take two digits for this. 8 square is 64, two digits has been taken. Then come to 2 का square will be 4, but you will have to take 0 4. Then come to 2 eights are 16, 16 twos are 32. Then you will get 784 is the answer. तो आप इस ट्रिक को यूज करोगे, आपका क्वेश्चन सिंपल होता चला जाएगा। कम टू मोर एग्जाम्पल, जैसे एक बहुत छोटा सा नंबर है वन सेवन, सेवनटीन का स्क्वायर अगर आपको फाइंड आउट करना है तो 7 का स्क्वायर विल बी 49, 1 का square will be, you will have to take two digits for this, 1 का square will be 0 1, then come to 1 into 7 into 2 will be 14, add करो 289। इसको आप प्रैक्टिस करते चले जाओ, ये मेथड आपको स्क्वायर निकालने में टू डिजिट्स का तो बिल्कुल सिंपल कर देगा। उसके बाद भी हम आगे डिस्कस कर सकते हैं, जिसकी आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ज्यादा जरूरत नहीं है। Now come to few random questions. मैं आपको कुछ ऐसे क्वेश्चंस कराना चाह रहा हूं जो क्वेश्चंस आपके एग्जाम में या तो पूछे गए हैं या आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। कुछ रैंडम क्वेश्चंस लेकर के आया हूं मैं। देखो इसमें 77% ऑफ 64। सबसे पहला जब स्टूडेंट इसको अप्रोच करेगा तो लिखेगा 77 बाय 100 मल्टीप्लाई 64। अब 77 को 64 से मल्टीप्लाई अगर आप करोगे तो मल्टीप्लाई करने में टाइम इसमें बहुत ज्यादा वेस्ट होने वाला है। तो आपको इसको लॉजिकल तरीके से कंसेप्ट के साथ देखो इसको कैसे सिंपल बनाया जा सकता है। अगर मेरे को 64 का 50% निकालना है, लेट अस टेक कि मेरे को 64 का सिर्फ 50% निकालना है, क्योंकि ये मेथड तो मैं यूज नहीं करने वाला कि 77 और 64 को मल्टीप्लाई करूं, तो मेरे को क्या इसमें यूज करना है, 64 का 50% निकालिए, वो बनेगा 32। 50% निकाल दिया, 64 का 32 होगा। 25% निकालना हो तो 16 होगा। इसमें हमारे माइंड पे कोई प्रेशर नहीं आने वाला। 50% will be 32, 25% will be 16। इसका मतलब मैंने अब तक कितना निकाल दिया, 50 और 25, 75% तो स्मूथली बहुत निकल गया। देन इसके बाद 75% के बाद 2% ही तो बचा, तो 2% ऑफ 64 दैट इज, अगर 2 मल्टीप्लाई बाय 64 तो 128, this is 1.28 because I need to find out the remaining 2% of 64 which is 1.28। तो पूरे को ऐड करके आपको वैल्यू मिल जाएगी 49.28। आपको समझ आ रहा है इसमें कि कैसे इसको अप्रोच करना है।
I will explain again. इसमें आप पूरा नहीं निकालो, लिखने की भी जरूरत ज्यादा नहीं होती। जब आपका पेन पेपर का यूज कम होता चला जाएगा तो ही आपको एग्जाम में मदद मिलने वाली है। 50% ऑफ थर्टी, uh, 64, 50% निकालना हो तो 32 हो गया। 25% ऑफ दिस इज 16, 2% ऑफ 64 will be 1.28, add किया तो 49.28। This is the right answer. Next question पे मूव करते हैं बच्चों। आपको फाइंड आउट करना है द लार्जेस्ट एंड स्मॉलेस्ट। सबसे लार्जेस्ट क्या है, सबसे स्मॉलेस्ट क्या है। इसमें चार क्वेश्चंस आप, चार ऑप्शंस इसमें आपको मिलेंगे। The first is four root six, three root seven, five root three and six root four. इसमें एक्सप्लेनेशन क्या इसकी देनी है। Four root six, three root seven, five root three, six root four. इसमें बच्चा सबसे पहले क्या देखेगा कि root six, root seven, root three, root four, इसको फाइंड आउट करें हम। तो फाइंड आउट करने में रूट सिक्स का वैल्यू, रूट सेवन का, रूट थ्री का वैल्यू निकाल के आप कंपेयर करने की कोशिश करोगे तो वो बहुत लेंदी हो जाएगा। तो कोशिश क्या करनी है मेरे भाई, आप सभी को, आप पहले एक बात समझो कि 7 और 11 में से बड़ा नंबर क्या है, 11, और छोटा नंबर क्या है, 7। अगर मैं इसका वर्ग कर दूं तो 7 का स्क्वायर कितना होगा, 49, 11 का स्क्वायर कितना होगा, 121। तो जो नंबर बड़ा है उसका ही तो स्क्वायर बड़ा आएगा। मैं पॉजिटिव नंबर्स की बात कर रहा हूं क्योंकि चारों पॉजिटिव हैं, ध्यान से सुनना। इसमें मैं दो नंबर लेके चलूं, 7 और 11, तो दोनों में से बड़ा नंबर क्या है, 11, छोटा नंबर है 7। तो जो नंबर छोटा है उसका स्क्वायर किया तो दोनों का स्क्वायर करने पे कंपेयर करो, स्क्वायर भी उसी का बड़ा आएगा जो नंबर बड़ा है। तो मेरे को फोर रूट सिक्स और थ्री रूट सेवन और फाइव रूट थ्री, इसमें आपको इसको कैलकुलेट नहीं करना, जो नंबर बड़ा होगा उसका स्क्वायर भी आपको वैल्यू ज्यादा मिलेगी। तो फोर रूट सिक्स का स्क्वायर करो, फोर रूट सिक्स का स्क्वायर करो, पूरे का अगर आप स्क्वायर करोगे तो 4 का स्क्वायर 16, रूट सिक्स का सिक्स, सिक्सटीन इंटू सिक्स कितना हो गया, 96। अब आ जाओ इस पे, three root seven, three root seven में बच्चों 3 का स्क्वायर कितना है, 9, एंड सेवन रूट सेवन का 7, तो नाइन सेवन जा sixty three. Then come to इसका स्क्वायर, 5 स्क्वायर 25, रूट थ्री का 3 कितना हो गया, 75। सिक्स रूट फोर का वैल्यू क्या होगा, 6 इज 36 एंड रूट फोर का करेंगे तो दिस इज 4, तो यहां से कितना वैल्यू मिल जाएगा, 144। बच्चों मैंने कुछ नहीं किया, सारी वैल्यूज का स्क्वायर कर दिया।
सारी वैल्यूज का स्क्वायर कर दिया तो फोर रूट सिक्स का स्क्वायर 96, थ्री रूट सेवन का 63, फाइव रूट थ्री का 75, सिक्स रूट फोर का 144। जो वैल्यू बड़ी है उसी का तो स्क्वायर सबसे बड़ा आएगा बच्चों, तो 144 सबसे बड़ी वैल्यू आ रही है, इसीलिए सिक्स रूट फोर सबसे लार्जेस्ट होगा और सबसे छोटी वैल्यू आ रही है 63, तो three root seven will be the smallest among these. I hope कि आप सभी को क्लियर हो रहा होगा। ये क्वेश्चंस मैं इसलिए आपको रेंडमली पढ़ा रहा हूं क्योंकि ये क्वेश्चंस ऐसे हैं या तो आपके एग्जाम में पूछे गए हैं या एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Let's move to the next question. हमने अभी तक निकाला है लार्जेस्ट स्मॉलेस्ट। इसी लार्जेस्ट स्मॉलेस्ट में आपको एक बहुत अच्छा क्वेश्चन और दे रहा हूं। पहला है दो की पावर चालीस, टू की पावर फोर्टी, थ्री की पावर थर्टी, फाइव की पावर ट्वेंटी। इन सभी में कंपेयर करके बताइए लार्जेस्ट एंड स्मॉलेस्ट। देखो बच्चों, आपको मैं एक बात बताना चाहूंगा, इसके लिए इंटरेस्ट लेकर के आइए, नॉलेज मैं आपको दूंगा, बेसिक से सिखाऊंगा। जो इस बैच में जुड़ेगा बच्चा वो डेफिनेटली एग्जाम क्लियर करेगा, जो रेगुलर है इंटरेस्ट लेकर के आएगा। अब आते हैं इसके एक्सप्लेनेशन में। टू की पावर फोर्टी, थ्री की पावर थर्टी, फाइव की पावर ट्वेंटी। देखो Maths इंटरेस्ट बनाने से बनेगा, इंटरेस्ट लेकर के आओ बस। मैं आपको बार बार यही एक ही बात बोलूंगा, इंटरेस्ट ही लेकर के आना है, इंटरेस्ट नहीं लेकर के आओगे तो इसमें बात नहीं बनेगी। नॉलेज तो मैं आपको दे ही रहा हूँ। क्वेश्चंस आपको विश्वास रखना कि जो क्वेश्चंस मैं करा रहा हूँ वही एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, पहले उनको फोकस करना है, फिर टाइम बचे तो कुछ और रिवाइज कर सकते हो। चलो let's come to the explanation. देखो बच्चों, सबसे सिंपल तरीका इसको करने का, टू की पावर फोर्टी, थ्री की पावर थर्टी, फाइव की पावर ट्वेंटी। आपको करना क्या है, कंपेयर कर दो इनको, आप इनको रेशो में रख दो भाई। रेशो में रखोगे टू की पावर फोर्टी, थ्री की पावर थर्टी, फाइव की पावर ट्वेंटी, इनको अगर आप रेशो में रखेंगे तो इसमें आप सबसे पहले क्या करेंगे, टू की पावर फोर्टी है मतलब फोर इसकी पावर टेन, ये भी तो फोर्टी ही है। थ्री की पावर थर्टी है, इसको आप थ्री की पावर थर्टी को पावर टेन लिख सकते हैं, फाइव की पावर टू उसकी पावर टेन लिख सकते हैं। हालांकि ये मैं बेसिक से समझाना चाह रहा हूँ इसलिए पावर अलग अलग करके दिखा रहा हूँ आपको, अदरवाइज आप सीधा भी कैंसिल आउट कर सकते थे। फोर्टी को फोर की पावर टेन, थर्टी को थ्री की पावर टेन, ट्वेंटी को टू की पावर टेन, टेन टेन टेन। Two की पावर फोर है तो कितना होगा सिक्सटीन, थ्री की पावर थ्री है तो ट्वेंटी सेवन, फाइव की पावर टू है तो यहाँ से कितना होगा ट्वेंटी फाइव। तो बच्चों आपको ये पता लग गया रेशो से, वो वैल्यू सामने आपकी आ गई जो ट्वेंटी सेवन वैल्यू दे रही है, दैट्स द लार्जेस्ट. तो सबसे पहले क्या गया, सिंपलेस्ट वे, सॉल्व नहीं करना है। टू की पावर फोर्टी को देख करके घबराना नहीं है एग्जाम में, थ्री की पावर थर्टी आपको डरा सकता है, फाइव की पावर ट्वेंटी आप सॉल्व करने पे जा सकते हैं, वो सॉल्व करना पॉसिबल नहीं है। तो आपको पता होना चाहिए ट्रिक कि आपको ये सबसे पहले दिमाग में आना चाहिए कि यहाँ इसके अंदर आपको सॉल्व करने पे ज्यादा नहीं जाना है। जो बैंकिंग का एक खौफ पैदा किया गया है कि इसमें कैलकुलेशन आती है, ज्यादा आती है, थोड़ा बहुत I can understand, but trick नहीं जानते हैं, शॉर्टकट नहीं जानते हैं, जब तक आपको दिक्कत रहेगी। अदरवाइज सिंपल होता चला जाएगा। क्वेश्चन में देखो आप, आपको बहुत मजा आने वाला है इसमें। ट्रिक्स आपको ऐसे ऐसे बताऊंगा कि आप खुद ट्राई कर रहे होगे तो डिफिकल्ट लगेगा, मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ तो वो सिंपल होता दिखाई देगा आपको। सो, मैंने क्या किया इसमें, मैं दोबारा से एक बार इसको बताता हूँ। मैंने बताया कि 2 की पावर 40 आपके सामने स्क्रीन पे क्वेश्चन रहेगा एग्जाम में। 2 की पावर 40, 3 की पावर 30, 5 की पावर 20, इसको रेशो में रख दो बच्चों। 0 0 0 सब में कॉमन थी, कट गई। 2 की पावर 4 को लिखना सिंपल आसान है। 2 की पावर 4, 2 की 2, 2 की 2, 4 इंटू 4 16, 3 की पावर 3 कितना 27, 5 की पावर 2 कितना 25। तो कंपेयर हो गया ना यार, इसमें आपको कंपेयर सामने तो हो गया ना। 2 की पावर 4 से 16, 3 की 3 से 27, 5 की 2 से 25। तो 16, 27, 25 में पता लग रहा है 25 इज द लार्जेस्ट, तो 3 की पावर 30 लार्जेस्ट एंड 2 की power 40 is the smallest. Is this clear बच्चों? Let's move to the next question. ये मैं क्वेश्चंस आपको इसलिए पहले रैंडमली भी करा रहा हूं कि आपको जो स्लाइड्स में क्वेश्चंस अब आगे कराऊंगा वो सभी इनको समझने के बाद आपको छोटे क्वेश्चंस दिखाई देने वाले हैं। पावर अगर ओड नंबर हो, पावर अगर अलग अलग आ जाए, मान लो अगर आपसे ये पूछे कि 375 की पावर 35 एंड मान लो 732 की पावर 27, कुछ भी आ सकता है आने को। तो ये बच्चों आपके दिमाग में ये चीजें आती हैं, इमेजिनेशन आप करते हो, बहुत स्ट्रॉन्ग इमेजिनेशन करते हो मेरे भाई। अगर ये पूछ ले तो सॉल्व करना डिफिकल्ट नहीं, बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है। कुछ भी नहीं पूछता। मैं आपसे 2 मिनट पहले की बात करूंगा कि ये क्वेश्चन जब तक मैंने आपको दिया था 2 की पावर 40, 3 की पावर 30, 5 की पावर 20, जब ये इसके अंदर ये क्वेश्चन मैंने आपको दिया था तो यही क्वेश्चन आपको कैलकुलेटिव भी लग रहा होगा, डिफिकल्ट भी लग रहा होगा। समझाने के बाद यही आसान हो गया। पेपर बनाने वाला आपको ट्रिकी क्वेश्चंस देता है, कैलकुलेटिव नहीं। सो कैलकुलेशन आपको अवॉइड करना है। हाँ, इसमें बिल्कुल है, आपको इसमें पावर से अगर मेरे भाई मैं इसमें ये कर दूं कि थ्री थर्टी टू की पावर यहाँ से मैं यहाँ से कर दूं 47 या 37 या कुछ भी, मतलब बहुत सारी रैंडम वैल्यूज दी जा सकती हैं। मैं और वैल्यूज इसमें डाल दूं 473, इसकी पावर 23, इसकी पावर हो 37। मैं एक रैंडम वैल्यूज उठा रहा हूँ भाई। मेरा समझाने का मकसद ये है कि इसके अंदर अलग अलग वैल्यूज कैलकुलेशन में नहीं जाएंगी। आपको जो भी क्वेश्चन मिले उसको ट्रिक पे लेकर के आना है। Values can be different but not calculative.
चलिए come to the next question. 48 divided by 6 of 2 multiply 2 plus 12 minus 6 divided by 2। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है बोर्ड मास का, आपके बोर्ड मास के कंसेप्ट को क्लियर कर देगा बच्चों। ध्यान से सुनना, जिसको आता है बहुत अच्छी बात है, जिसको नहीं आता है पहले बोर्ड मास के कंसेप्ट को सीख लो भाई। बोर्ड मास का कंसेप्ट ही आपको कई क्वेश्चंस में मदद करने वाला है। बोर्ड मास के ट्रेंड को फॉलो करना है, सुना सभी ने है बोर्ड मास, जानते भी सभी हैं, लगाना नहीं आता कि बोर्ड मास इसको लगाना कैसे है, अप्लाई आपको कैसे करना है वही आपको क्लियर नहीं होगा बस। तो बोर्ड मास के ट्रेंड को फॉलो करो तभी क्वेश्चन आपका सिंपल होने वाला है। तो बोर्ड मास में B O D M A S हर एक अल्फाबेट का एक मीनिंग है। बी का मतलब है हमारा यहाँ ब्रैकेट से, ओ का मतलब है ऑफ से, डी का मतलब है डिवीजन से, एम का मतलब है मल्टीप्लाई, ए का मतलब है एडिशन, एस का मतलब है सब्सट्रैक्शन। तो इस क्रम को सीखते रहो, सुनते रहो ध्यान से। बी का मतलब है ब्रैकेट से, ओ का मतलब है ऑफ से, D division, M multiply, A addition, S subtraction. तो मेरे भाई इस क्रम को फॉलो करना है, जानने से नहीं बात बनेगी इसके अंदर। ब्रैकेट तो आप सभी जानते हैं कि जो ब्रैकेट में होगा सबसे पहले उसी को हल करना है। ओ का मतलब मल्टीप्लाई होता है। अब आप कहोगे कि ओ का मतलब मल्टीप्लाई, तो एम का मतलब क्या? एम का मतलब ही मल्टीप्लाई है। ओ का मतलब मल्टीप्लाई, एम का मतलब ही मल्टीप्लाई है। ओ को पहले सॉल्व करना है, जो ओ वाला मल्टीप्लाई है उसको पहले सॉल्व करना है, एम को बाद में। ये आपको सबसे ज्यादा मिस्टेक कराता है। डी डिवीजन है, M multiply, A addition, S subtraction. तो चलो इसमें क्रम के साथ एक एक चीज समझाता हूं आपको क्वेश्चन में बहुत अच्छे से। भाई इसमें क्या है, 48 डिवाइडेड बाय 6 ऑफ 2, बच्चा क्या करेगा इसके अंदर? उसको दिख रहा है कि डिवीजन ही तो है, मल्टीप्लाई ही तो है, एडिशन ही तो है। तो इसके अंदर बच्चा क्या करेगा, 48 डिवाइडेड बाय 6 पहले कर लेगा, 48 डिवाइडेड बाय 6 कर लेगा, 6 8 48, 8 दूनी 16 दूनी 32, यहाँ से 3 आकर के 35। तो 48 डिवाइडेड बाय 6 तो आपको पहले हल करना ही नहीं मेरे भाई, आपको सॉल्व करना है इस क्रम में। ध्यान से देखना, B O D M A S, bracket of division, multiply, addition and subtraction. Bracket में सबसे पहले आपको क्या दिख रहा है, 12 माइनस छह, ट्वेल्व माइनस सिक्स, ये ब्रैकेट में दिख रहा है। इसको पूरे को नहीं छेड़ना है एक साथ, पूरे को सॉल्व नहीं करना है मेरे भाई। 12 माइनस सिक्स को सबसे पहले सॉल्व कर लो क्योंकि ये ब्रैकेट के अंदर है। आपको ये वैल्यू कितना देगा, 12 minus six will give you 6, because I need to solve bracket first. सबसे पहले ब्रैकेट को हल करके 12 माइनस छह, छह आ गया। उसके बाद आ जाइए ऑफ, ऑफ में क्या है, सिक्स ऑफ टू, मतलब आप पूरे को नहीं इसको सॉल्व करना है। सबसे पहले 12 minus six six, then come to of six of two भी आपको क्या देगा, 12। Then come to division, division में क्या है, 48 डिवाइडेड बाय 12। देखो पूरे को ध्यान से देखो, सबसे पहले bracket 12 minus six will give you 6, bracket solve, come to the next of 6 of 2, of मतलब मल्टीप्लाई, 6 ऑफ 2 का मतलब 6 into 2 12। Then come to division, division में 48 डिवाइडेड बाय 12, 48 डिवाइडेड बाय 12 कितना होगा, 48 divided by 12 this is 4 multiply 2 plus 6 divided by 2 कितना आ जाएगा, 3। क्रम में एक भी क्रम आपने आगे पीछे किया तो प्रॉब्लम हो जाएगी। बी का मतलब ब्रैकेट 12 माइनस 6 6 आ गया, ऑफ को सॉल्व करेंगे तो 6 ऑफ 2 12 आ गया। इसके बाद डिवीजन पे मूव करना है तो 48 डिवाइडेड बाय 12 यहां से 4 आ गया। अब 6 डिवाइडेड बाय 2 3 आ गया, तो 4 ऑफ 2, 4 मल्टीप्लाई 2 प्लस 3 कितना आ जाएगा, 8 plus 3 11 is the answer. Come to the next question. बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं जो डिस्कस करने वाला हूं आज आपसे। चलो एक क्वेश्चन और सिंपल सा, point three six, point three six divided by point one two divided by point zero zero six, point three six, थोड़ा सा और क्लियर लिख देता हूं मैं इसको। This is point three six divided by point one two divided by point zero six. चलो इसमें जो है मेरे भाई आपको ध्यान देना है छोटी छोटी बातों पे, बोर्ड मास के अंदर छोटी छोटी बातों पे ध्यान देना है। कैसे, पॉइंट थ्री सिक्स है, पॉइंट थ्री सिक्स को सबसे पहले मैं लिख देता हूं। सबसे पहले जो हमारे को डराने वाली चीज है वो है डेसिमल। तो मेरे भाई थर्टी सिक्स बाय हंड्रेड कर दो इसको तो ठीक है। और जो भी चीज डिवीजन में होती है उसको डिवीजन, देखो दो चीजें आपको कंफ्यूज कर सकती हैं, एक डेसिमल दूसरा डिवीजन। मेरी आवाज आ रही है सभी को ना, सभी को क्लियर होना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? हाँ हाँ ठीक है, 50 इज द राइट आंसर, बिल्कुल। थर्टी सिक्स बाय हंड्रेड पहले लिख दिया इसका, उसके बाद कम टू द पॉइंट, इसके अंदर पॉइंट को डेसिमल को हटाना और डिवीजन को हटा खत्म करना, वो आपके क्वेश्चन को सिंपल दिखाई देगा देगा उसके बाद। तो पॉइंट थ्री सिक्स अगर है तो थर्टी सिक्स बाय हंड्रेड कर देंगे। डिवीजन को जब भी मल्टीप्लाई बनाना है तो मल्टीप्लाई करो, वैसे तो ये ट्वेल्व बाय हंड्रेड होगा ना, बट हम इसको मल्टीप्लाई में बदल रहे हैं तो क्या होगा, हंड्रेड बाय ट्वेल्व। अब अगर आप डिवीजन को नेक्स्ट वाले को अगर आप मल्टीप्लाई बनाओगे तो यहां भी देखो, यहाँ पे कितना आना चाहिए, सिक्स बाय हंड्रेड आना चाहिए, पर अगर आप डिवीजन को मल्टीप्लाई बनाओगे तो ये हंड्रेड बाय कितना आ जाएगा मेरे भाई, सिक्स आ जाएगा।
36 बाय 100, देखो अगर मैं पहले सिर्फ डिवीजन को भी नहीं करता, मैं बात करता हूँ 36 डेसिमल हटाना है, 0.12 डेसिमल हटाना है, 0.06 डेसिमल हटाना है, तो 36 बाय 100 होगा, 12 बाय 100 होगा, 6 बाय 100 होगा। ये बात तो क्लियर है, आपको सुनना भी है, लिखे हुए पे ध्यान देना है, बट फिर भी आपको सुनने पे भी ध्यान देना है कि, अ, 36 बाय 100 होगा, 12 बाय 100 होगा, 6 बाय 100 होगा, बट आपको डिवीजन को मल्टीप्लाई बनाते हुए उस वैल्यू को नेक्स्ट वाली वैल्यू को रिवर्स भी करना होता है। चलो एक स्टेप मैं इसके अंदर और लिख देता हूं ताकि आपको क्लियर हो, क्योंकि बहुत सारे बच्चे बाद में कंफ्यूज हो जाते हैं। ठीक है, चलो 36 बाय 100, यहाँ पे 12 बाय 100, यहाँ पे 6 बाय 100, ये आएगा ना भाई, ये तो समझ आ रहा है सभी को। डिवीजन का साइन अभी वहीं रख लेते हैं, 36 by 100 division, 12 by 100 division, 6 by 100। मैं सिर्फ डेसिमल हटाया अभी तक और कुछ नहीं। अब मेरे भाई जहां मैं डिवीजन को मल्टीप्लाई बनाऊंगा तो मल्टीप्लाई बनाऊंगा तो नेक्स्ट वाली जो वैल्यू है वो पलट जाती है। डिवीजन को मल्टीप्लाई बनाते हुए 100 बाय 12 हो जाएगा, फिर डिवीजन है तो फिर 100 बाय कितना हो जाएगा 6। जिनको आता है वो इसको थोड़ा सा तेजी से सीधा सीधा भी अप्रोच कर सकते थे, ठीक है, बट जिनको नहीं आता है थोड़ा सा ये चीज बताने की जरूरत है कि नेक्स्ट टाइम आपको दिक्कत ना आए। 36 बाय 100, 100 बाय 12, 100 बाय 6 आ गया, तो यहां से 100 100 कैंसिल आउट, 12 3 जा 36, 3 2 जा 6, 100 बाय 2 कितना हो गया 50 is the answer. Is it clear बच्चों? चलो एक इसके अंदर और बहुत अच्छा कंसेप्ट है जो आज की क्लास में स्लाइड्स में मैं आपको उन क्वेश्चंस पे आकर के फिर अच्छे से बताऊंगा। एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं मेरे भाई, आप फिर ट्राई करो, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, चैलेंजिंग क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है। Twenty nine triple nine one by seven plus triple nine two by seven plus triple nine three by seven, इसके बाद टर्म होगी triple nine four by seven plus triple nine five by seven plus triple nine six by seven. देखो जो इसमें आपको ऑप्शंस मिलते हैं वो ऑप्शंस मिलते हैं 1002, 2997, और बता भी सकता हूं मैं कि किस लिए ऑप्शंस मैं बता रहा हूं कि ये ऑप्शंस आपको एग्जाम में मिलेंगे। 5997, फोर्थ आपका इसके अंदर ऐसा ही कुछ कि आपको मिलेगा ट्रिपल नाइन, और एक ऑप्शन और आपका कुछ भी रैंडमली मिल जाएगा। तो ये चार पांच ऑप्शंस आपको इसके अंदर मिलेंगे मेरे भाई। अब इसमें समझाता हूं आपको कि ये मिस्टेक्स कैसे होती है, बच्चा इसको अप्रोच कैसे करता है। मैं तो इसको भाई ऑप्शन देख करके आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि मेरे को सॉल्व ही नहीं करना। अगर मेरे सामने पांच ऑप्शंस हैं जो मैंने आपको दिए हैं, 1002, आपको triple nine, five nine nine seven, two nine nine seven, चार ऑप्शंस अगर आपके सामने हैं तो चारों ऑप्शंस में से आपके लिए कौन सा ऑप्शन सही है, तो ये मैं आपको पंद्रह सेकंड में बता सकता हूं कि इसमें से कौन सा सही है कौन सा गलत है। इसके लिए थोड़ा सा बेसिक एक्सप्लेनेशन देता हूं आपको। इसमें आप आ जाओ, दो तरह के फ्रैक्शन होते हैं। क्वेश्चन को मैं एक बार हटाता हूं, कम टू द बेसिक, इस पे आऊंगा मैं क्वेश्चन पे, ये तो छोड़ने का क्वेश्चन है ही नहीं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। पहले आपको थोड़ा सा कंसेप्ट समझाता हूँ जिसमें लिखा है concept example. Let us start with the concept first. इसमें बता रहा हूं आपको, एक होता है फ्रैक्शन। फ्रैक्शन का मतलब होता है पार्ट, हिस्सा, टुकड़ा। अगर मैं कहूं कि टेन एप्पल्स को बांटना है फाइव बॉयज में, तो how many apple per boy might be getting? Ten apples, five boys, two apples per boy. दस सेबों को बांटना है पांच में, तो दो सेब सभी के पास आ जाएंगे। अगर मेरे को बांटना है यहाँ अठारह को तीन में, अठारह एप्पल्स को तीन बॉयज में बांटना है तो six apples everybody is getting. But मेरे भाई अगर उन्नीस एप्पल्स हैं और थ्री बॉयज में इसको डिस्ट्रीब्यूट करना है तो मेरे को एप्पल बांटने से बांटने के बाद एक एप्पल जो बचेगा उसको बांटने के साथ साथ काटना भी पड़ेगा, ताकि मैं उस थ्री बॉयज के अंदर उस बचे हुए एक एप्पल को बांट पाऊं। तो नाइनटीन बाय थ्री जो है, nineteen apples, three boys, six apples सभी के पास आ जाएंगे। एटीन तक तो बट गए। देन बचा वन एप्पल जो तीनों बॉयज के अंदर एक एक करके बटेगा। नाइनटीन एप्पल्स को मैं थ्री बॉयज में बांट रहा हूं तो सिक्स एप्पल्स तो सभी को मिलेंगे, एक एप्पल जो बचेगा वो थ्री बॉयज के अंदर डिस्ट्रीब्यूट होगा, मतलब one third everybody is getting. Then three boys को सिक्स सिक्स सबको मिल गए, तो थ्री बॉयज में सबको one third one third one third भी मिलेगा। तो ये तो है पूरी वैल्यू। और वन थर्ड क्या है? वन थर्ड है मेरे भाई फ्रैक्शन। अगर यहाँ बीस एप्पल बांटेंगे तीन में तो सिक्स एप्पल सभी के पास, और जो दो बचेंगे उन दोनों को आप कट करके तीन लोगों में बराबर बराबर बांटेंगे, तो टू बाय थ्री क्या है? फ्रैक्शन। अगर यहाँ मान लो, अगर यहाँ पे सेवन फोर्टी वन है, सात पांच पैंतीस, फाइव एप्पल सभी के पास चले गए, सिक्स एप्पल्स जो बचे वो सेवन पीपल्स में डिस्ट्रीब्यूट होंगे, तो सिक्स बाई सेवन क्या है? फ्रैक्शन। ये बात सभी बच्चे लगभग जानते भी हैं, जिनको नहीं है वो क्लियर मैं इसलिए कर रहा हूँ, बेसिक से होता चला जाएगा तो आपको कंसेप्ट बहुत ज्यादा क्लियर होगा। जैसे इतने रैंडम आंसर्स आ रहे हैं कि भाई ये आंसर होगा, ये आंसर होगा, जो बहुत गलत आंसर इसमें बता रहे हैं उनके लिए सीखना जरूरी है। तो फ्रैक्शन दो तरह का, एक होगा प्रॉपर फ्रैक्शन, पूरा थ्योरेटिकल नहीं पढ़ा रहा हूं, थोड़ा सा थ्योरेटिकल पार्ट ऐड कर रहा हूं, proper fraction and improper fraction.
प्रॉपर फ्रैक्शन का मतलब है वो फ्रैक्शन जो एक्चुअल में फ्रैक्शन है, जैसे two by seven, three by eight, eleven by nineteen, ये सारे फ्रैक्शंस हैं जहां आपका न्यूमिरेटर डिनोमिनेटर से छोटा होना चाहिए, बचा हुआ हिस्सा होना चाहिए, वो वही प्रॉपर फ्रैक्शन है। अगर सेवन बाय टू हो गया तो वो फ्रैक्शन तो है, क्योंकि फ्रैक्शन का मतलब रेशो से मतलब पी बाय क्यू फॉर्म से है, जिसमें न्यूमिनेटर डिनोमिनेटर दोनों होना जरूरी है। पी बाय क्यू फॉर्म जो है वो फ्रैक्शन है, बट जिसमें आपका न्यूमिनेटर ऊपर वाली वैल्यू नीचे वाली वैल्यू से डिनोमिनेटर से छोटी है तो वो प्रॉपर है। इम्प्रॉपर जो है सेवन बाय टू। मैं इसको क्यों समझा रहा हूं भाई, क्योंकि सेवन बाय टू जो है वो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन ही मेरे को मिक्स्ड फ्रैक्शन देता है। जो आपको सबसे पहली टर्म मैंने लिखी triple nine one by seven, this is mixed fraction. तो triple nine one by seven जो मिक्स्ड फ्रैक्शन है, क्योंकि ट्रिपल नाइन पूरी वैल्यू और वन बाय सेवन बचा हुआ हिस्सा। जैसे सेवन बाय टू का मतलब होता है टू थ्री जा सिक्स, थ्री वन बाय टू। ये आपको क्लियर हो रहा है कि three one by two is mixed fraction, ठीक है। चलो नेक्स्ट, सेवन बाय टू को सेवन बाय टू को आप लिख सकते हो क्या, टू थ्री जा सिक्स, थ्री वन बाय टू। अब बच्चा इसको समझ लेता है कि ये थ्री इंटू वन बाय टू है, थ्री इंटू वन बाय टू तो भाई थ्री बाय टू होता, जबकि थ्री प्लस वन बाय टू देखो क्या वैल्यू देगा आपको, three one by two. Three one by two का मतलब और थ्री प्लस वन बाय टू का मतलब एक ही है। थ्री वन बाय टू कह लो, थ्री प्लस वन बाय टू कह लो, एक ही बात है। थ्री इंटू वन बाय टू बिल्कुल नहीं है ये, तो दोनों बातों में आप अंतर समझो। थ्री वन बाय टू, जैसे मान लो सेवन इलेवन बाय सेवनटीन लिखा होगा, तो ये जो भी वैल्यू है ये सेवन प्लस इलेवन बाय सेवनटीन ही है। सेवन इलेवन बाय सेवनटीन और सेवन प्लस इलेवन बाय सेवनटीन बिल्कुल सेम है, ठीक है। तो ये मैंने आपको क्लियर कर दी बेसिक बात, ताकि हम क्वेश्चन को सीखने में आगे हमारे को आसानी मिले। चलो ट्रिपल नाइन वन बाय सेवन पे आते हैं। Triple nine one by seven plus triple nine two by seven plus triple nine six by seven, ये सिक्स टर्म्स है। Triple nine one by seven, two by seven, three by seven, four by seven, five by seven, six by seven. तो ये वैल्यू मैं बिना सॉल्व किए बात कर सकता हूं कि ये पूरा का पूरा वैल्यू मेरे को क्या है, मेरे को ये पता है ना, ये वैल्यू थाउजेंड के आसपास है। ट्रिपल नाइन मतलब नौ सौ निन्यानवे से थोड़ा सा ज्यादा, नौ सौ निन्यानवे से थोड़ा सा ज्यादा मैं इसको लगभग लगभग हजार मान सकता हूं। अगर आपको किसी से नौ सौ निन्यानवे रुपए कुछ पैसे लेने हैं या किसी को देने हैं तो उसको थाउजेंड रुपीज दे सकते हो। अगर ज्यादा कंजूस हो तो मेरे भाई नौ सौ निन्यानवे भी दे सकते हो, पर पहले एक बार के लिए राउंड फिगर थाउजेंड मान करके चलते हैं। अगर ये वैल्यू मैं थाउजेंड मानूं, ये वैल्यू थाउजेंड मानूं, ये वैल्यू थाउजेंड मानूं, तो वैल्यू जैसे एक बच्ची ने बहुत अच्छा आंसर दिया था इसमें, थाउजेंड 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 कुल मिलाकर के सिक्स टर्म्स हैं, तो वैल्यू कितनी आएगी मेरे भाई? सिक्स थाउजेंड के आसपास। ऑप्शंस आपको मैंने बताए one thousand eight, two nine nine seven, five nine nine seven और ट्रिपल नाइन। तो यहाँ से अगर चार ऑप्शंस हैं तो चारों ऑप्शंस में से सबसे नजदीक आपको दिख रहा है फाइव नाइन नाइन सेवन, इसमें आंसर है। बिना सोचे समझे आंसर कर दो। बच्चा ये भी कहेगा कि जरूरी थोड़ी है जी एक ही ऑप्शन इसके नजदीक मिले, बहुत सारे ऑप्शंस मिल सकते हैं, उस पर भी बात करेंगे अभी। पहले आप इस बात पे अग्री करो कि अगर ये वैल्यू thousand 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 है, लगभग ट्रिपल नाइन के थोड़ा सा ज्यादा है तो थाउजेंड है, सिक्स टर्म्स ऐसी है तो सिक्स थाउजेंड के नियर बाय वाला आंसर होगा, और सिक्स थाउजेंड से ज्यादा नहीं होगा क्योंकि मैंने ट्रिपल नाइन समथिंग को मैंने थाउजेंड माना है, इसलिए वैल्यू सिक्स थाउजेंड से थोड़ी सी कम रहेगी, इसलिए five triple nine is the answer अगर ऑप्शन से देख के करना है। अगर मैं इसको वन थाउजेंड नहीं मानता, मैं इसको अदरवाइज ट्रिपल नाइन कंसीडर कर लूं लोअर साइड पे, मतलब एक पूरी पूरी वैल्यू लेके चलना चाहता हूं, या तो थाउजेंड या ट्रिपल नाइन, तो मैंने थाउजेंड माना तो सिक्स थाउजेंड आ गया, थाउजेंड माना तो सिक्स थाउजेंड आ गया, और हर एक वैल्यू को वन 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 कम किया तो सिक्स कम भी हो गया, फाइव नाइन नाइन फोर आ गया। तो six thousand and five nine nine four, ना तो ये ट्रिपल नाइन है ना ये वन थाउजेंड है, इसका मतलब मेरी वैल्यू फाइव नाइन नाइन फोर से, यस सिक्स थाउजेंड के पास होगा रमेश जी, बिल्कुल बिल्कुल, इसमें फाइव नाइन नाइन फोर और सिक्स थाउजेंड के बीच का ही कोई वैल्यू होगा, क्योंकि वैल्यू ट्रिपल नाइन से ज्यादा और वन थाउजेंड के बीच की है। मैं आपको इसलिए इस क्वेश्चन पे टाइम लगा रहा हूँ, ये मेरे कुछ चूज किए हुए स्पेशली क्वेश्चंस हैं, इनको एक एक क्वेश्चन को टाइम देकर के सीखोगे, आपको कई कंसेप्ट आगे क्वेश्चंस के क्लियर होते चले जाएंगे। तो अगर मैं थाउजेंड मानता हूं तो thousand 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 six thousand, triple nine triple nine triple nine करता हूं तो five triple five nine nine four, क्योंकि मैंने हर एक वैल्यू को वन वन कम कर दिया है, ठीक है। तो अगर जो ऑप्शन सिक्स थाउजेंड और four nine nine five nine nine four के बीच में है वो आपका आंसर है। अभी तक मैंने इसको सॉल्व नहीं किया, अभी तक मैं आपको बस एक थोड़ा सा ट्रिक बता रहा हूं कि बिना सॉल्व किए ऑप्शन के नजदीक आप ऑप्शन चूज करके इसको कर सकते हो, जो कि आपको मिलेगा एग्जाम में, डेफिनेटली आपको ऐसा ऑप्शन मिलेगा जो आपको इसके बिल्कुल नजदीक होने वाला है, ठीक है। तो भाई triple nine one by seven, triple nine two by seven, अब अगर मैं इसको समझूं तो ये triple nine plus one by seven है ना, जैसे मैंने बताया ये बच्चा मिस्टेक कहाँ कर रहा है, ट्रिपल नाइन को कॉमन निकाल रहा है। ये मल्टीप्लाई होता तो कॉमन आ जाता बाहर, मल्टीप्लाई होता तो कॉमन बाहर आ जाता, अभी बाहर नहीं आएगा। तो इसलिए ट्रिपल नाइन जो है वन बाय सेवन, इसका मतलब है triple nine plus one by seven, triple nine plus two by seven, triple nine plus six by seven है ये, ठीक है। जो कि आपको समझाते हुए मेरे को ये लिखना पड़ रहा है। स्क्रीन पे जैसे ही आपको क्वेश्चन दिखे, स्क्रीन पे जैसे ही आपको क्वेश्चन दिखे तो आपको करना क्या है, ये स्टेप लिखने की जरूरत नहीं है। समझ तो आपको आ गया कि triple nine plus one by seven है, तो मैं कह सकता हूँ triple nine triple nine triple nine triple nine triple nine, ये सिक्स टाइम्स तो ऐड होगा ही होगा। ट्रिपल नाइन आपका सिक्स टाइम तो ऐड होगा ही होगा। उसके बाद बात करते हैं हम one by seven plus two by seven plus three by seven plus four by seven plus five by seven plus six by seven. Triple nine six time आपका अलग अलग ऐड हो गया, जिससे आपको वैल्यू मिलती है five nine nine four. One by seven, two by seven, three by seven, four by seven, five by seven, six by seven, इस सबको ऐड कर लो। नीचे सबका सेवन है, सेवन ले आओ। Six five eleven four fifteen eighteen twenty twenty one, इसको ऐड करके इक्कीस बटे सात कितना आ गया, थ्री। तो वैल्यू क्या आ जाएगी, फाइव नाइन नाइन सेवन। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है ये, इसको सभी एक बार देख लो अच्छे से। क्वेश्चन आप सारे सीखते चले जाओ, आपको बेनिफिट, ये क्वेश्चंस मेंस में भी बेनिफिट करेंगे, और भी बहुत सारी चीजें आपको बताऊंगा मैं मेंस के अंदर। इसमें इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को लेकर के देखो, जिन बच्चों को थोड़ा सा अभी भी डाउट रह गया, एक आधा छोटा क्वेश्चन बताता हूँ। Two five by seven plus three two by seven, इसको सॉल्व करके बताइए। This is two five by seven plus three five by seven, समझ लो two plus five by seven है, ये three plus two by seven है। टू प्लस थ्री कितना, five, five by seven plus two by seven कितना हो जाएगा, five by seven, two by seven, seven by seven, ये आपको वैल्यू दे देगा वन। फाइव प्लस वन कितना, सिक्स, बिल्कुल। चलो अब अगर हम इसको सीख चुके हैं तो आप इसको प्लस लिख करके ऐसे करने की जरूरत नहीं है। Two five by seven plus three five by seven है, थ्री टू बाई सेवन है, तो टू प्लस थ्री कितना हो गया, five. Five by seven plus two by seven कितना, सेवन बाई सेवन। फाइव यहाँ से आ चुका, वन यहाँ से, इसलिए सिक्स इज द आंसर. ठीक है, नेक्स्ट। अभी पहली क्लास है, कोशिश रहेगी कि आपको एक्सप्लेनेशन थोड़ी सी ज्यादा दूं ताकि हर एक बच्चा कंफर्टेबल हो जाए। जब आप मेरे कम्युनिकेशन से क्लियर हो जाओगे तो आपको तेजी से समझ आनी शुरू हो जाएंगी चीजें। ठीक है, thirteen three by four, sixteen one by four plus seven one by two, thirteen plus sixteen, thirteen plus sixteen twenty nine हो गया, ट्वेंटी नाइन प्लस सेवन कितना, 29 प्लस सेवन कितना, 36, 36 तो पूरी पूरी वैल्यू आ गई। उसके बाद थ्री बाय फोर और वन बाय फोर से कितना आ जाएगा, वन, बचा क्या वन बाय टू, तो आ गया कितना thirty seven one by two. Option देख लेना, आपको thirty seven one by two मिलेगा, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव मिलेगा, वो आप उसको देख सकते हो कि यहाँ से आपको सेवेंटी फाइव बाई टू भी मिल सकता है। ठीक है, एक और क्वेश्चन देख लेते हैं यार मिक्स फ्रैक्शन का। 27 1 by two plus fifteen three by four minus twelve two by five plus eighteen four by five. करो भाई, 27 1 by two, fifteen three by four minus twelve two by five plus eighteen four by five. 27 plus fifteen forty two minus twelve कितना थर्टी प्लस एटीन कितना फोर्टी एट। ठीक है, देखते हैं इसको, आइए इस बात को समझ लो कि माइनस का ट्वेल्व टू बाई फाइव है ना, तो इसको हम ब्रैकेट में पहले अगर हम समझें तो माइनस का twelve plus two by five तो है, ये twelve plus two by five तो है, पर बाहर माइनस अगर है, इसको मैं अगर ओपन करूंगा, इस टर्म को समझ लो कि minus twelve two by five का मतलब है माइनस बाहर ट्वेल्व प्लस टू बाई फाइव। तो मैं इस ब्रैकेट को जैसे ही हटाऊंगा, इस ब्रैकेट को जैसे हटाऊंगा तो माइनस तो है, तो दोनों ही टर्म्स माइनस की हैं। जो आपको प्रॉब्लम कर रहा है, जो आपको आंसर सॉल्व नहीं करने दे रहा, तो ये माइनस ट्वेल्व है और माइनस टू बाई फाइव है, तो दोनों जो भी twelve two five, twelve two by five के अंदर दोनों टर्म्स हैं, ट्वेल्व और टू बाई फाइव, दोनों नेगेटिव हैं, दोनों माइनस की हैं। ठीक है, चलो आते हैं इस पे। सत्ताईस पंद्रह, ट्वेंटी सेवन प्लस फिफ्टीन हो गया फोर्टी टू, माइनस ट्वेल्व कितना हो गया थर्टी, प्लस एटीन कितना फोर्टी एट, फोर्टी एट तो सीधा सीधा आ गया। अब उसके बाद आ जाओ one by two plus three by four plus four by five, और ये किस चीज का है, माइनस वाला, इसलिए मैंने सबसे लास्ट में लिख दिया इसको। तो फोर बाई फाइव और टू बाई फाइव, ये प्लस का फोर बाई फाइव और ये माइनस का टू बाई फाइव, दोनों को एक साथ सॉल्व करो। फोर माइनस टू यहाँ से कितना आ जाएगा भाई, four by five minus two by five आपको दे देगा टू बाई फाइव। ठीक है, अब इसको आप एलसीएम लेकर के हल कर लो। फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, टू टेन प्लस फोर फाइव ज़ा फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ा फोर टू ज़ा एट। तो यहाँ से पूरा सॉल्व करके आपको मिल गया थर्टी थ्री बाई ट्वेंटी। तो forty eight plus thirty three by twenty ये आपको दे देगा फोर्टी एट तो है यहाँ, यहाँ कितना आएगा वन आएगा, तो ये फोर्टी एट में एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ से वन थर्टीन बाई ट्वेंटी आएगा, forty nine plus thirteen by twenty, ये आपका सही आंसर हो गया भाई।
जिसको आप 49.65 भी कह सकते हो। क्लियर है सभी को? बच्चों मूव करते हैं स्लाइड्स में, प्रेजेंटेशन में, जिसमें भी कुछ अच्छे क्वेश्चंस हैं, पर बेसिक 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 आते हैं इस पे। क्वेश्चंस पे आइए। फर्स्ट क्वेश्चन है, what should be come in the place of question mark in the following questions. आसान प्रश्न, कोशिश करिए एक बार हल करने की। 4.4 plus 14.44 plus 41.14 is equal to, यहाँ पे x, आप मेंशन कर दो, यहाँ पे x है, ठीक है, ये आपको फाइंड आउट करना है। Minus fourteen point four one minus one point four. इसमें आपको लेफ्ट साइड में सारी टर्म्स पॉजिटिव हैं, राइट साइड में दोनों टर्म्स नेगेटिव हैं। दोनों टर्म्स जब लेफ्ट साइड में आएंगी तो ये भी क्या हो जाएंगी, पॉजिटिव। मतलब राइट साइड में x को अगर मैं छोड़ दूं तो बाकी सारी टर्म्स लेफ्ट में आकर के क्या हो सकती हैं, पॉजिटिव की। तो हम इसको ऐड करने के लिए जो बच्चा तेजी से इसमें दिमाग लगाएगा तो क्या करेगा, 4.4 डेसिमल में जो सीधा सीधा सॉल्व कर रहा है, 14.44, 41.14, ये तीन टर्म्स मैंने लिख दी, 4.4, 14.44, 41.14। जब 14.41 आएगा तो वो ये वाला जब इधर आएगा लेफ्ट में तो ये हो जाएगा 14.41 प्लस का, और ये 1.4 भी जो माइनस का है इधर आकर के लेफ्ट साइड में हो जाएगा वो भी प्लस का, तो 1.4। तो इसको ऐड करना नॉट डिफिकल्ट, आप लिखो सॉल्व करो, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल कर सकते हो। 4 4 8 एक और 9 हो गया, यहाँ से कितना 4 4 4 4 16 1 17 हो गया, 1 इसमें 4 4 12 हो गया, 14 15 हो गया, 4 2 6 1 7 हो गया, 75.79। एक तो तरीका आपका सीधा ये है कि आप इसको डेसिमल से लिख के कर सकते हो, ज्यादा दिमाग इसमें मत लगाइए क्योंकि बहुत ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन, ज्यादा ऐसा ट्रिकी क्वेश्चन है नहीं, ठीक है। अब अगर मैं इसको डेसिमल से कर रहा हूं तो ये तो तरीका सही है। जो बच्चे डेसिमल का खौफ खाते हैं तो सीधी सीधी बात देखो ध्यान से भाई, इसमें आप कोशिश ये करो कि इस क्वेश्चन में दोनों तरफ, चाहे वो लेफ्ट साइड है या राइट साइड है, अगर मैं दोनों तरफ 100 से मल्टीप्लाई कर दूं, 100 से मल्टीप्लाई, 100 से मल्टीप्लाई बोथ साइड्स बाय 100, तो क्या होगा, फर्स्ट वैल्यू, जिसको डेसिमल से दिक्कत है, डेसिमल में कर पा रहे हो पहले वाला तरीका सही है, कोई दिक्कत नहीं है, डेसिमल में नहीं कर पा रहे हो आ जाओ 100 से मल्टीप्लाई कर दो। आप इसके अंदर सबसे पहले यूनिट डिजिट इसका उठाकर चल सकते हो, 4 4 8, 8 प्लस 1 9 हो गया। बच्चे को करना है तो क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है। आप इसके अंदर ये देख रहे हो कि मेरे क्वेश्चन के अंदर डेसिमल के बाद या तो एक अंक है या इसमें डेसिमल के बाद दो अंक है। मैं आपको दोनों तीनों बातें बता रहा हूँ, आप धीरे धीरे ध्यान से सुनिए, क्लियर होगा, ठीक है। इसमें दोनों तीनों तरीके से मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। फोर पॉइंट फोर, फोर्टीन पॉइंट वन फोर, ये सब जो चीजें हैं इसमें आप देखो डेसिमल के बाद या तो आपको एक डेसिमल है, एक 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 डिजिट है या दो डिजिट्स हैं। आप कैसे कर सकते हो, आप ये देखो कि जिसमें दो डिजिट्स हैं लास्ट में डेसिमल के बाद, उसको सीधा सीधा उठाओ। इसके अंदर है ये 4, ये 4, 8 और ये 1 कितना हो गया, 9 हो गया।
क्योंकि ये पूरी वैल्यू राइट साइड वाली लेफ्ट में आएगी, पूरा प्लस हो जाएगा, माइनस वाला कुछ बचना ही नहीं है, इधर सिर्फ एक्स ही होगा। यहाँ पे नाइन आ गया। अब आ जाओ आप सेकंड डिजिट पे, four plus four eight, eight plus one nine, nine plus four thirteen, plus four कितना सेवनटीन, आ गया सेवन, बिल्कुल आ गया। वन बचा है उसको कैरी फॉरवर्ड करना, यहां से आ गया वन प्लस वन जो पहले वाला two, two plus four six, six one seven, seven four eleven, eleven four fifteen, five आ गया। दिक्कत कहाँ है? आपको पेन उठाने की जरूरत नहीं है, पेन चलाने की जरूरत नहीं है, डिजिट्स बाय डिजिट्स करते जाओ। क्वेश्चन तो बिल्कुल सिंपल है, आप में से बहुत सारे बच्चे समझ ही नहीं पा रहे करना कैसे है। मैं बता रहा हूँ, एक तो बच्चा जो सबसे पहले दिमाग लगाएगा तो डेसिमल वाले को डेसिमल डेसिमल लिख करके एक एक करके जोड़ रहा है, एक बात। दूसरा मैं बता रहा हूँ कि डिजिट बाय डिजिट उठा लो, चार डिजिट्स है, लास्ट वाला आपने उठाया, यहां से मैंने बताया कि one four five five four nine, ये जब जुड़ गया तो नाइन आ गया। उसके बाद four plus one five nine, that is there. Then come to the next digit, हम बता रहे थे चार और चार आठ, नौ और चार तेरह और चार सत्रह, सेवन आ गया। उसके बाद वन अभी रिमेनिंग था, one one two, two four six, six one seven, seven four eleven, four fifteen हो गया, फिफ्टीन हो गया। यहाँ से वन अभी भी रिमेनिंग है, वन बचा है, वन यहाँ से एक जो वन बचा था two, two plus four six, six one seven, seventy five point seven nine. करना कुछ भी नहीं है इसके अंदर, ये तो बहुत सिंपल सा हो गया। अब मैं बता रहा हूँ, अगर आपको ये लगाना है सीधा कर सकते हो, जिसमें आपको कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, सीधा सीधा उठाओ। नहीं तो आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है, वैसे करके लिख के जोड़ना तो लिख के जोड़ सकते हो। हंड्रेड से मल्टीप्लाई करो तो कितना हो गया फोर फोर्टी, हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया तो फोर्टीन फोर्टी फोर, हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया तो फोर्टी वन फोर्टीन, हंड्रेड से मल्टीप्लाई इसको किया तो फोर्टी फोर्टीन फोर्टी वन, हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया वन फोर्टी। इनको जोड़ लो, डेसिमल खत्म है, ये इक्वल टू किसके आएगा, यहाँ अगर मैं x मान रहा हूँ तो ये भी तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई हुआ है तो हंड्रेड एक्स। तो मेरे पास जब इनको जोड़ूंगा तो डेसिमल नहीं है, बस आपको डेसिमल का आ, दिक्कत खत्म हो जाएगा। तो इन सबको मैं जब जोड़ूंगा तो मेरे पास वैल्यू आएगी सेवेंटी फाइव सेवेंटी नाइन। तो x के इक्वल है तो x is equal to seventy five point seven nine. ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा डिस्कशन की जरूरत नहीं है, इसमें मैं बता रहा हूँ कि आप सीधा लिख के जोड़ लो, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके उसको फिर जोड़ के फिर हंड्रेड से डिवाइड करके देख सकते हो। नेक्स्ट पे मूव करते हैं भाई। Two seven four four minus one four one eight plus seventeen fifty six minus one nine five six is equal to x plus nine eighty six. देखिए अब टू सेवन फोर फोर और सेवनटीन फिफ्टी सिक्स इन दोनों को जोड़ लो, क्योंकि अगर आप x को राइट साइड में रखेंगे बाकी सब तो लेफ्ट साइड में आ जाएगा। तो जिसमें आपको दो नंबर्स हैं twenty seven forty four, seventeen fifty six, ये दोनों पॉजिटिव हैं, इनको एक बार जोड़ के देखिए। यहां से आपको कितनी वैल्यू मिलेगी, यहां से आपको जोड़ने से वैल्यू मिलेगी zero zero five and four, forty five hundred. Then come to three other numbers जो नेगेटिव हैं, fourteen one eight nineteen fifty six.
986 जो इधर लेफ्ट में आकर के नेगेटिव में होकर के ये तीनों जुड़ जाएंगे। ये भी नेगेटिव है, ये भी नेगेटिव है, ये इधर आएगा तो नेगेटिव होगा, तीनों जुड़ जाएंगे। इन सबको आप अगर ऐड करते हो तो 4360, तो दोनों का अगर आप डिफरेंस करते हो तो ये आपको 140 आंसर दे रहा है। Is it clear? ठीक है, तो आप इसमें लास्ट के जो प्लस के डिजिट्स हैं, जो एक तो मैंने इसमें सीधा सीधा तेजी से जो बच्चा दिमाग लगाएगा 2744 प्लस 1756 जोड़ दिया, नेगेटिव वाले एक साथ जोड़ दिए, 4500 माइनस 4360, डिफरेंस कितना आ गया 140। ठीक है, अब अगर मैं इसमें पूरा नहीं, मैं सिर्फ इसके दो डिजिट्स लेकर के करूं, क्योंकि मेरे को पता है कि फर्स्ट डिजिट तो सेम है 120, 1, 110, 140, 150, 180, तो सबका जो सेकंड डिजिट है 10 डिजिट वो डिफरेंट है, तो जीरो जीरो सब में आ ही रहा होगा। तो 44 और 56 को जोड़ दो, 44 और 56 को जोड़ दोगे आप, यहाँ से कितना आ जाएगा, 44 और 56 से आपका कितना आ गया, 100 आ गया। यहाँ से अगर आप दो जीरो आ जाते मतलब that is going on. तो अच्छा, यहाँ से 18, 56 और 86, अगर आप इसके भी दो दो डिजिट सबके जोड़ देंगे तो आपको यहाँ से कितना मिलेगा, 60। तो दोनों का डिफरेंस कर देंगे तो कितना आ गया, 40 इज द आंसर। 56 56 कैंसिल हो जाएगा, ये भी बहुत बढ़िया, बिल्कुल 56 56 कैंसिल हो जाएगा इसके अंदर। That's the third thing I am I I was going to explain. अब इसके अंदर आप आ, एक तो मैंने बता दिया कि सीधा जोड़ के देख लो, एक इसके अंदर जब सेकंड थिंग इसके अंदर क्या बताई मैंने कि आप इसे 44 56 को जोड़ लो, 100 आ गया, 18 56 और 86 को जोड़ लेंगे तो 60 यहाँ से आ जाएगा, तो डिफरेंस कितना आ गया, 40 आ गया। That other thing. Then come to, अगर मैं इसमें कुछ वैल्यूज ऐसी भी दिखाई दे रही है क्वेश्चन आंसर के अंदर कि 56 56 तो कैंसिल आउट ही हो गया। Then come to, अगर 44 यहां से है, ये 44 यहां से है, 744, 44, और यहां से 18 और 86 को जोड़ लो आप, 18 और 86 को अलग से आप जोड़ लो, ये आपको कितना दे रहा है, 4 9 यहां से हो गया 10, 0 4 यहां से आ जाएगा, तो यहां से आंसर कितना दे देगा, 40 लास्ट के 2 डिजिट्स हो जाएंगे। लास्ट 2 डिजिट का कंसेप्ट सब में लगेगा क्या? बिल्कुल नहीं लगेगा। मान लो ऑप्शन किसी का 230, 430, 630, 530 दिया हो, लास्ट 2 डिजिट्स का कंसेप्ट नहीं लगेगा। फिर आपका डिजिट्स का सम वाला कंसेप्ट भी काम आ जाता है, जिसका लास्ट डिजिट ही अलग होगा उसमें 5, जैसे मान लो अगर जिसका लास्ट डिजिट ही 531, 231, 431, 631, अगर ऐसा दिया है, सबका लास्ट डिजिट सेम है। अगर यहाँ 634, 538, 637, five thirty nine. Last digit जिसका अलग अलग है तो लास्ट डिजिट पे फोकस करो। ध्यान क्या देना, देखो आप एक ही क्वेश्चन में सब कुछ सीखना चाहोगे, इट इज नॉट क्लियर। आपको मैं सारी चीजें बता रहा हूं एक एक क्वेश्चन के साथ। क्या अगर लास्ट डिजिट अलग अलग है तो लास्ट डिजिट पे फोकस करो। अगर आपका लास्ट डिजिट सेम हो जाए, मतलब यूनिट डिजिट सेम हो जाए, तो टेन डिजिट पे फोकस करो। और अगर टेन डिजिट भी सेम हो जाए तो आप डिजिट्स का सम करने वाला मेथड जो मैं आगे डिस्कस करूंगा टाइम मिलने में, तो वो उसको मैं बताऊंगा जब आपका यूनिट डिजिट और टेन डिजिट दोनों ही साथ ना दें तो। नेक्स्ट पे मूव करते हैं इसमें। ये क्वेश्चन सिंपल है, fifteen twenty eight plus five twenty five divided by twenty five minus eight forty plus five hundred ten plus x. ये क्वेश्चन आप कर भी सकते हो, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। हम्म, अब आ गया आपका फ्रैक्शनल। फ्रैक्शनल ये जो आपका अभी तक मैं मिक्स्ड फ्रैक्शन की बात कर रहा था, अब आप इसमें करके बता दो, अब इसको समझाने की जरूरत नहीं है, काफी क्वेश्चन मैं इस पर डिस्कस कर चुका हूँ। सेवन वन बाय सिक्स अप्रोक्सीमेशन, इसमें अभी आज अप्रोक्सीमेशन की बात नहीं है, नेक्स्ट क्लास अप्रोक्सीमेशन की बात करेंगे। आप इस क्वेश्चन पे ध्यान दो मिक्स्ड फ्रैक्शन के। Seven one by six plus nine two by three minus four one by two, this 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 is given. क्या करना है इसमें बताओ। देखिए क्या बता रहा था मैं, seven plus nine sixteen minus four कितना ट्वेल्व, ये इधर आएगा प्लस का, ये इधर आएगा माइनस का, ये इधर आएगा माइनस का, ये सारी वैल्यूज इधर आकर के माइनस, क्योंकि यहाँ हम एक्स लिख देते हैं, कंफ्यूजन नहीं होगी। वापस से बता रहा हूं, देखिए इसमें पूरी पूरी वैल्यूज को पहले देखते हैं। Seven plus nine sixteen minus four कितना ट्वेल्व, फाइव इधर आकर के ऐड हो जाएगा तो सेवनटीन, ये माइनस होगा तो कितना बचेगा इलेवन, इलेवन में से थ्री चला जाएगा तो कितना बचेगा एट। जिस बच्चे को ये भी क्लियर नहीं है आप खुद से प्रैक्टिस करके ध्यान देंगे इस पे। Seven plus nine sixteen minus twelve minus four twelve हो गया, प्लस फाइव इधर आकर के प्लस हो जाएगा फाइव, इसलिए सेवनटीन हो जाएगा। ये इधर आकर के लेफ्ट साइड में माइनस होगा तो इलेवन हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा तो एट ही बचेगा। तो पूरी पूरी वैल्यू सॉल्व करना तो quite simple. Now come to fractional part. जो फर्स्ट वाले का फ्रैक्शन है वो कितना है वन बाय सिक्स, सेकंड वाले का टू बाय थ्री, थर्ड वाले का माइनस वन बाय टू। ये फाइव के साथ फाइव बाय सिक्स जो दिया है वो माइनस का है, इधर आके प्लस का हो जाएगा, प्लस वन बाय टू है, इधर आके माइनस वन बाय टू हो जाएगा, वन बाय सिक्स इधर आके माइनस का हो जाएगा। ठीक है भाई, आंसर नहीं, क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए, आप ऐसे बहुत अभी गलत आंसर कर रहे हैं इसमें। पूरी वैल्यू एट आ गई। उसके बाद फ्रैक्शनल पार्ट पे ध्यान देते हैं। फ्रैक्शनल पार्ट में कैसे ध्यान देंगे, इसके अंदर कटने वाली वैल्यू सीधी दिख रही है, plus one by six minus one by six तो कैंसिल आउट ही हो रहा है।
Then come to minus one by two और माइनस वन बाई टू जुड़ करके कितना हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। तो इसका मतलब एट तो ऑलरेडी है, एट में से कितना माइनस हो जाएगा, माइनस वन प्लस में। अब बचा क्या, इसको मैंने वन बाई सिक्स को और वन बाई सिक्स को तो कैंसिल कर दिया है, minus one by two minus one by two से माइनस वन बन गया। अब टू बाई थ्री और फाइव बाई सिक्स बचे, टू बाई थ्री और फाइव बाई सिक्स को तेजी से जोड़ने के लिए क्या करो, इसको टू से मल्टीप्लाई ऊपर नीचे कर दो मल्टीप्लाई, इसको सिक्स बना दो। तो अगर ये टू से मल्टीप्लाई हो गया सिक्स हो गया, तो ये टू से मल्टीप्लाई हो कितना हो जाएगा फोर। तो ये वैल्यू मेरे को कितने मिल जाएगी, नाइन बाई सिक्स, जो कि जिसका मतलब है यहाँ से कितना हो जाएगा, नाइन बाई सिक्स का मतलब होता है वन वन बाई टू। तो यहाँ से eight minus one plus one plus one by two, minus minus cancel, eight plus one कितना, eight plus one by two is the answer. ठीक है, come to the next, seven one by nine, six two by three, minus four one by two, that is given. ये बिल्कुल लास्ट क्वेश्चन की तरह है, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, इसमें सभी का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है, किसी का कोई गलत नहीं है। E option fifteen is the right answer. Same fractional उसी तरह से जो मैं समझा चुका हूं आपको, ठीक है, no need to explain this. इसको हम मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्योंकि इतना सिंपल है कि लास्ट क्वेश्चन की तरह है। अगर मेरे को दो छोटे नंबर्स हैं, जैसे मान लो 18 और 12, 18 and 12, I need to find out the LCM, क्योंकि इसमें काम आने वाली थोड़ी सी चीज है एलसीएम की। 18 और 12 का एलसीएम मेरे को लेना है, तो दोनों में से जितने भी नंबर्स दिए हों उन सब में से सबसे बड़ा नंबर लेकर के उसका मल्टीपल आपको चलाना है। तो 12 और 18 का जो मल्टीपल है, क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात नहीं कर रहा हूं भाई, आपको मैं बता रहा हूं LCM of 18 and 12, LCM of 18 and 12 देख लीजिए, दोनों में से जो बड़ा नंबर है उसका मल्टीपल चलाइए, उसका टेबल, तो उसका टेबल चलाएंगे आप तो 18 और 12 में बड़ा नंबर 18, 18 वन जा 18, 18 टू जा 36, तो 36 एक ऐसी वैल्यू आ गई जो दोनों से कैंसिल आउट हो गई, तो दोनों का एलसीएम हो गया। जैसे 6 और 8 का एलसीएम निकालना है तो 8 का मल्टीपल चलाओ, 8 वन जा 8, 8 टू जा 16, 8 थ्री जा 24, तो दोनों का एलसीएम आपका 24 हो गया। बहुत सारे बहुत सारी वैल्यूज हैं, ठीक है। थोड़ा सा इसको स्किप करके आते हैं हम क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। इसको क्वेश्चन मार्क की जगह एक्स लिख दो एक बार तो, ठीक है, एक्स इंटू, यहाँ पे आप इसको सॉल्व करो, thirty three, thirteen into three, thirty nine plus one forty, forty by three, eleven six sixty six plus six seventy two by eleven, nine seven जा सिक्सटी थ्री प्लस टू कितना sixty five by nine, thirteen nine जा one hundred seventeen plus four one twenty one by thirteen. जैसे ही आपने मिक्स्ड फ्रैक्शन को, हाँ प्लीज एक्सप्लेन, यस एकता मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं, आप इस पे ध्यान दीजिए।
मैं नेक्स्ट पे मूव नहीं कर रहा, मैं इसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। X into forty by three is equal to, देखो मिक्स फ्रैक्शन को मैंने चेंज कर लिया फ्रैक्शन में, thirty, thirteen into three, thirty nine plus one, forty by three, seventy two by eleven, sixty five by nine, one twenty one by thirteen. मैं कोई क्वेश्चन स्किप नहीं कर रहा जो अलग होगा, सेम होगा तो शायद मैं एक बार के लिए स्किप कर सकता हूँ, ठीक है। अब इस पे आ जाइए, जो इसमें से कैंसिल आउट हो रहा है उस पर कैंसिल करने पे ध्यान दीजिए। सारा कैंसिल आउट इसमें तेजी से हो रहा है। इलेवन इलेवन पे चला गया, थर्टीन फाइव पे चला गया, ठीक है। देन कम टू नाइन एट पे चला गया, एट मल्टीप्लाई फाइव कितना होगा, फोर्टी। जब ये फोर्टी नीचे आएगा तो फोर्टी फोर्टी कैंसिल आउट हो जाएगा, तो x का वैल्यू यहाँ से थर्टी थ्री हो जाएगा। इज इट क्लियर बच्चों? नेक्स्ट क्वेश्चन टू वन बाय नाइन से सेवेंथ क्वेश्चन स्टार्ट करिए, ठीक है। देखते हैं इसको। नाइन टू ज़ा eighteen plus one, nineteen by nine multiply nineteen one plus two, twenty one by nineteen. अब इसमें डिवीजन है थ्री टू ज़ा six plus one, seven by three, पर मैं इसमें अगर मल्टीप्लिकेशन दे देता हूं तो ये बन जाएगा मल्टीप्लाई करके three by seven minus one by two. देखो जहां आपको शॉर्टकट शॉर्टकट शॉर्ट ट्रिक बताने की जरूरत है वह मैं, वहां मैं आपको शॉर्ट ट्रिक शॉर्टकट बताऊंगा। जहां आपको जरूरत ही नहीं है, जहां क्वेश्चन ज्यादा सिंपल है, वहां ज्यादा आप उसको सोचेंगे नहीं, ठीक है। हाँ, आंसर इज टू, बिल्कुल देखते हैं इसमें nineteen by nine, twenty one by nineteen, यहाँ पे सेवन बाय थ्री होगा, पर मैंने मल्टीप्लाई बदल के थ्री बाय सेवन कर दिया, minus one by two is equal to x minus one, one by two है तो थ्री बाय टू, ठीक है। अब इसमें सबसे पहले आप सॉल्व कर लो किसको, मल्टीप्लाई वाले को, फिर माइनस, फिर उसमें चेंज कर देंगे इसमें, ठीक है। नाइनटीन नाइनटीन कैंसिल आउट हो गया, सेवन थ्री जा, ठीक है। देन कम टू थ्री थ्री जा नाइन, पूरा का पूरा कैंसिल हो गया नाइन से, तो यहां से बचा कितना, one, minus one by two is equal to x minus three by, तो यहां से कितना आएगा, वन बाय टू, और ये थ्री बाय टू इधर आएगा तो प्लस का होगा, वन बाय टू और थ्री बाय टू हो जाएगा, तो कितना हो गया, एक्स का value two is the answer. Four by two हो गया ना, तो वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू, बिल्कुल two is the answer. Ninth question को एक बार एक्सप्लेन करते हैं। नाइन्थ ध्यान दो, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Double three double three divide by thirty three, आप इसको डिवाइड करिए, थर्टी थ्री थर्टी थ्री डिवाइड करेगा वन आ जाएगा। देन इसके अंदर थर्टी थ्री जब नेक्स्ट जाएगा तो यहाँ पर जीरो, वन पे चला जाएगा। तो इसका मतलब यहाँ से कितना आ गया, 101। Is it clear? इसको हल करके कितना आ जाएगा, 33, इसको डिवाइड करेगा 1 आ जाएगा। जब 3 नीचे आएगा फिर दोबारा 3 नीचे आएगा तो एक जीरो आ जाएगी, तो 33 1, 101 हो गया। अब इसमें 4004 डिवाइडेड बाय 26 है, इसको चाहो तो आप चेंज करके लिख सकते हो, नहीं तो सीधा भी डिवाइड हो रहा है। 26 वन जा, 26 फाइव जा and 26, then come to, this is 26, इसके अंदर हो जाएगा 4 पे, है ना, uh, बिल्कुल। बट मैं इसको अगर चाहूं तो इसको लिख, सिंपल लिख सकता हूं कि 2002 लिख दिया और डिवाइडेड बाय 13 कर दिया, अगर इसको थोड़ा सिंपल बनाना है। Otherwise question is quite simple. How to take the square root of 1024, 1000, मैं सभी का स्क्वायर रूट लेना आपको सिखाऊंगा, जैसे मैंने आपको स्क्वायर सिखाया है वैसे स्क्वायर रूट भी सिखाऊंगा, वैसे क्यूब रूट भी। कोई चीज ऐसी नहीं छोड़ने वाला, आ, कोई चीज ऐसी नहीं छोड़ने वाला जो आपको दिक्कत करेगा। मैंने इसीलिए उसको स्किप भी कर दिया। आगे स्क्वायर रूट के ना एक दो क्वेश्चंस और भी आएंगे, तो 1024 मेरे को पता लास्ट क्वेश्चन में स्क्वायर रूट निकालना था, तो उसके साथ मैं उसको कवर करना चाह रहा था, बिल्कुल ठीक है। चलो बच्चों प्लीज मेरी बात मानिए, आप सभी इस क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं। 3333 डिवाइडेड बाय 33 है, मैं वापस से इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ क्वेश्चन को, थोड़ा सा कंसंट्रेशन हमारा मूव हो गया था किसी और चीज में, ठीक है। वापस आते हैं। Double three double three divided by thirty three है, तो इसको डिवाइड करिए 1, जब इसको डिवाइड करेगा तो 1, जब डबल थ्री नीचे आएगा तो 0 आ जाएगा, फिर इसको डिवाइड करेगा 33 को तो 1, तो 101 यहाँ से आ गया। इसको सॉल्व करने के लिए मैं बता रहा था कि इसको आप सिंपल बनाना चाहते हो तो 2002 डिवाइडेड बाय 13 कर लो। If you are not comfortable with, if you are not comfortable with 26 then you can do this, else तो आपको जो ठीक लगे। 13 वन जा 13, 13 फाइव जा, 13 फोर जा, हो गया ये। देन कम टू यहां से इसको सॉल्व करिए, 25 टू जा 50, 26 25 सिक्स जा 150, ठीक है। 25 दूनी 50, 25 छह डेढ़ सौ, ये पूरा का पूरा आपने ऐड करना है, 281 इज द आंसर। ऐसे क्वेश्चन में मिस्टेक ना करें। लास्ट क्वेश्चन बच्चे बहुत ज्यादा एम्फेसाइज कर रहे हैं इसको कराने के लिए, मैं दोबारा इसको एट्थ क्वेश्चन को कवर कर लेता हूँ। देखो यार एक्सप्लेन कर देता हूँ इसको शॉर्ट कैसे करना है, मैं आपको थोड़ा सा स्क्वायर रूट थोड़ा आगे चल करके सिखाने की कोशिश इसमें करूंगा। देखो 336 प्लस 744 और ये हो गया यहाँ से 124। ऐसी सिंपल सी वैल्यूज दी गई है ना, आपको इसमें ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं पड़ने वाली, ठीक है।
देखो यहाँ से 336, 744 और ये वैल्यू कितनी बनेगी भाई? ये वैल्यू बनेगी, जिनको क्लियर नहीं था वो एक बार ध्यान दे दो इस पे, क्योंकि स्पेशली आप सभी के लिए मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ जिनको क्लियर नहीं था। हाँ, तो यहाँ से 124, 744 और 336, ठीक है। तो 6 और 4 कितना हो गया? 10। लिख के करना है, वैसे करना है, कोई ज्यादा मुश्किल बात नहीं है, एक्सप्लेन करने का है ही नहीं। जिनको इसमें भी दिक्कत आ रही है इसका मतलब आपको बेसिक से सीखने की जरूरत है। तो बता देता हूँ, 336, 744 एंड 124 तीनों को ऐड करिए। तीनों को अगर आप ऐड करेंगे इसके अंदर तो उसके बाद आपको यहाँ से वैल्यू जो मिल रही है वो मिल रही है 1204 हो गई। इसके अंदर से आपको माइनस क्या करना है, 180, क्योंकि इन तीनों प्लस वाली वैल्यूज को जोड़ के 1204 आ गया और माइनस वाला 180 कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 1024। तो हमारे को लेफ्ट साइड में क्या मिल रहा है, एक्स का स्क्वायर, और लेफ्ट साइड में वैल्यू कितनी आ चुकी है कुल मिला के 1024। तो यूनिट डिजिट से इसमें कंफ्यूजन रहेगी भाई, क्योंकि आ, इसमें जो फोर है ना, इसमें जो फोर है, किसी बच्चे ने बोला कि यूनिट डिजिट, भाई मेरे फोर जो है ना इसके अंदर, तो फोर जो है वो एट का स्क्वायर भी फोर हो सकता है और टू का स्क्वायर भी फोर हो सकता है। इस वजह से इसको मैं नहीं चाह रहा, क्योंकि ट्वेंटी एट और थर्टी टू दोनों ऑप्शंस में है, ठीक है, बिल्कुल हाँ ठीक है। एक्स का स्क्वायर 1024 हो गया, एक्स का स्क्वायर 1024 हो गया, तो एक्स का जो वैल्यू आएगा इसका रूट करने से आएगा। ये वैल्यू जो है, ये वैल्यू आपकी 20 का जो स्क्वायर है वो कितना होता है, 400। 20 का स्क्वायर तो निकालना आसान है, 30 का स्क्वायर क्या होता है, 900। किसी भी वैल्यू का स्क्वायर रूट निकालना है, मैं आपको यहाँ थोड़ा सा तेजी से बता देता हूँ। 20 का स्क्वायर 400, 30 का स्क्वायर 900, 40 का स्क्वायर 1600, 50 का स्क्वायर 2500। इन वैल्यूज का स्क्वायर निकालना तो मुश्किल नहीं है, कम से कम 20, 30, 40, 50, क्योंकि ये 2, 3, 4, 5, 6 चल रहा है। तो इस वैल्यू को देखो, ये किसके स्क्वायर के बीच में लिमिट बन रही है, ये वैल्यू बन रही है 30 के स्क्वायर से तो ज्यादा है और फोर्टी के स्क्वायर से ये कम है 1600, और ये वैल्यू 900 के बिल्कुल नजदीक है। तो ये वैल्यू क्या है, इवन है 1024। 1024 जो है इसके अंदर, इसके अंदर आपको क्या करना है, 30 के स्क्वायर से ज्यादा है, 40 के स्क्वायर से कम है, तो ये वैल्यू लास्ट डिजिट से आप इसको पहचानिए। 4 जो आता है, कौन सा ऐसा डिजिट है जिसको मल्टीप्लाई करके इसमें 4 आ सकता है। जैसे 30 का स्क्वायर करेंगे तो लास्ट में 0 बनेगा, 34 का स्क्वायर करेंगे तो क्या बनेगा 16, 36 का स्क्वायर करेंगे तो क्या बनेगा 6, और यहाँ पे दो ऑप्शंस बचते हैं, ये तीनों ऑप्शन तो हो नहीं सकते ना लास्ट डिजिट को देखते हुए, 32 और 28, बट मेरा वैल्यू 30 के स्क्वायर से ज्यादा है इसलिए 32 is the right answer, 32 इसका आंसर होगा। Come to the next question, question number 10। देखो, एक तो बच्चा डिवीजन से डरेगा, दूसरा इसमें डेसिमल से, दोनों ही चीजों का सॉल्यूशन दे करके मैं इसमें आ, आपको समझा देता हूँ, एक्सप्लेन कर देता हूँ कैसे करना है। 15.5 है तो 155 बाई 100 लिख, बाई 10 लिख सकते हैं इसको। इसको मल्टीप्लाई 28 डिवाइडेड बाय 112 है तो डिवाइडेड 112 लिख सकते हैं, प्लस में 1230 बाय में 240 is equal to x by five. सबसे सिंपल, इसके अंदर क्या करेंगे, 155 by 10 multiply 28 by 112 plus 1230 by 240 is equal to x by 5। इसमें मैं आपको कैंसिल आउट वैल्यू सिंपल अपने आप से ही हो रही है और कुछ इसमें तरीका लगाने की जरूरत भी नहीं है। देखो जीरो जीरो इसमें कैंसिल आउट हो रहा है, यहाँ से थ्री से वैल्यू कैंसिल आउट हो जाएगी एट पे, थ्री फोर जा थ्री वन जा, फोर्टी वन बाई एट यहाँ से आ गया सिंपली। अब ट्वेंटी एट फोर जा, then come to one fifty five by ten है तो थर्टी वन बाई टू यहाँ से आ गया, क्योंकि मैंने पांच से वैल्यू कैंसिल आउट कर दी, फाइव थ्री जा फाइव वन जा फाइव टू जा हो गया। तो यहाँ से मेरे को वैल्यू मिल गई है फोर्टी वन बाई एट, और इधर से कितनी मिल गई thirty one by eight plus forty one by eight is equal to x by five. पूरा वैल्यू जुड़कर आ गया सेवेंटी टू बाई एट। समझ आ रहा है बच्चों? सेवेंटी टू बाई एट का मतलब है नाइन, नाइन इंटू फाइव जब इधर जाएगा तो एक्स का वैल्यू हो जाएगा फोर्टी फाइव। तेजी से इस क्वेश्चन को देखिए और नेक्स्ट पे मूव करते हैं इसके बाद। इलेवेंथ क्वेश्चन था 80 का स्क्वायर मल्टीप्लाई 6, ये पूरा ब्रैकेट में divided by 40 divided by 5 is equal to 14 square minus में ये जो निकालना है मेरे को वो मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ मैं x जो मेरे को निकालना है, ठीक है। पहले 80 का स्क्वायर अगर है तो मैं इसको लिख सकता हूँ 80 मल्टीप्लाई 80 मल्टीप्लाई 6, ठीक है। इस इस ब्रैकेट में 80 स्क्वायर को 80 इंटू एटी मल्टीप्लाई 6 लिख दिया, ठीक है। अब डिवाइडेड बाय क्या है 40, मैंने क्या बताया जब भी डिवीजन है उसको मल्टीप्लाई बना लो इंटू वन बाई फोर्टी, जो भी डिवीजन है उसको मल्टीप्लाई बना लो one by five is equal to fourteen का स्क्वायर मतलब फोर्टीन इंटू फोर्टीन माइनस में एक्स। तो यहां से जो सॉल्व हो रहा है सिंपली देखो, अब तक कंसंट्रेशन इज मस्ट, जो समझा रहा हूं उस पॉइंट पे ध्यान दो। फोर्टी टू जा एटी, फाइव सिक्सटीन जा, तो यहां से आया कितना सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, सिक्सटीन टू जा thirty two, thirty two six जा वन नाइनटी टू। लेफ्ट साइड में सब कुछ कैंसिल आउट होकर के मेरे को कुल मिलाकर मिल गया one ninety two, and right side में 14 का स्क्वायर 196 माइनस एक्स, एक्स का वैल्यू कितना आ गया मेरे बच्चों, एक्स इधर 196 माइनस 192 is 4। This is the answer. Next question में मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 12 पे मूव करिए बच्चों। भाई इसके अंदर क्वेश्चन आपको बड़ा वैल्यू दिख रहा है डराने के लिए, स्क्वायर रूट निकालना है इसके अंदर। कुछ नंबर्स ऐसे जिनका आपको स्क्वायर रूट निकालना सीखना है। स्क्वायर रूट के लिए आप देखो इसके अंदर अगर मान लो एक नंबर हो 6241, क्योंकि इस क्वेश्चन को करने के लिए आपको स्क्वायर रूट सीखना पड़ेगा, तो स्क्वायर रूट सिखाते हैं, उसके बाद मूव करेंगे इस पे। कोई भी नंबर है 6261, इसका मेरे को रूट निकालना है, इस क्वेश्चन से अलग मैं बात कर रहा हूँ। 6261 का अगर आपको रूट निकालना है तो एक बात ध्यान दो, मेरे को बहुत बड़े नंबर्स का स्क्वायर नहीं पता, पर मेरे को ये तो पता है कि ये नंबर जो है वो 70 के स्क्वायर से ज्यादा है, क्योंकि 70 का स्क्वायर, 70 का स्क्वायर होगा 4900 और 80 का स्क्वायर होगा यहाँ पे 6400। ठीक है, ये वैल्यू जो है 70 के स्क्वायर से, जो मैं एक बात पहले आपको शुरू में थोड़ी सी बताई थी, आ, इसके अंदर जो 70 का स्क्वायर है वो है 4900 और 80 का स्क्वायर है 6400। तो ये वैल्यू 6261 जो है वो इन दोनों के बीच में लाई करती है, और इन दोनों के बीच में लाई करती है मतलब मेरा जो वैल्यू ये 6261 है, ये वैल्यू 70 से 80 में बीच में किसी का स्क्वायर होगा। अगर ये इन दोनों के बीच में किसी का स्क्वायर होगा तो लास्ट डिजिट से पहचानते हैं, लास्ट डिजिट से पहचानते हैं। 1 जो इसके अंदर आ रहा है, 1 कैसे आ सकता है? 1 आ सकता है इसके अंदर। देखो किसी भी वैल्यू का स्क्वायर अगर आप करते हो, देखो किसी का 1 इंटू वन करेंगे तो 1 आएगा, 2 इंटू टू करके 4 आएगा, 3 इंटू थ्री करके 9 आएगा, 4 इंटू फोर करके 6 आएगा, 5 आएगा। Then come to 6 into 6 करके 6 आएगा, 7 इंटू सेवन करके 9 आएगा, then come to 8 into 8 करके 4 आएगा, देन 9 इंटू नाइन करके 1 आ जाएगा। मैं आपको बता रहा हूं कि अगर कोई नंबर, अगर कोई नंबर ऐसा है जिसका लास्ट डिजिट 1 होगा तो उसको दो बार मल्टीप्लाई करने से लास्ट में 1 ही आएगा। कोई नंबर जिसका लास्ट डिजिट 2 होगा उसको 2 से 2 से मल्टीप्लाई करके 4 आएगा, 3 से 3 मल्टीप्लाई करके 9 आएगा, 4 से 4 करके 6 आएगा, 5 से 5 करके 5 आएगा, 6 से 6 करके 6 आएगा, 7 7 से 9, 8 8 से 4, 9 9 से 1। इसमें जो सबसे सिंपल है 1 और 1 की मल्टीप्लाई करके 1 आता है, इसके बाद 5 और 5 की मल्टीप्लाई करके भी 5 आता है, 6 और 6 की मल्टीप्लाई करके 6 आता है।
देन इसके अलग जो है टू और टू से फोर आएगा, एट और एट से भी फोर आएगा, थ्री और थ्री से नाइन आएगा, सेवन और सेवन से भी मल्टीप्लाई करके नाइन आएगा। मैं लास्ट डिजिट की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो लास्ट डिजिट इसमें थ्री और थ्री, अगर एक नंबर का लास्ट डिजिट थ्री है, एक नंबर का लास्ट डिजिट थ्री है, तो थ्री इंटू थ्री हमारे को लास्ट डिजिट जो मिलेगा वहां से क्या मिलेगा, नाइन। तो मैं यूनिट डिजिट इसका बता रहा हूँ, नाइन मिलेगा, ठीक है। तो यूनिट डिजिट जो मेरे को वन यहां मिला है इसके अंदर, तो वन कैसे मिला होगा? कोई एक ऐसा नंबर रहा होगा जिसके लास्ट में क्या रहा होगा, वन या नाइन, बिकॉज मैंने जो नंबर लिया है वो है सिक्स टू फोर वन। वापस से थोड़ा सा और क्लियर करता हूं। सिक्स टू फोर वन सबसे पहला स्टेप, ये आपको इतना तो क्लियर हो जाएगा कि ये सेवेंटी का स्क्वायर और एटी के स्क्वायर के बीच की वैल्यू है। ये एक ऑड नंबर है तो seventy one, seventy three, seventy five, seventy seven, seventy nine, इन्हीं में से तो किसी का स्क्वायर होगा। तो सेवेंटी थ्री का अगर ये स्क्वायर होता तो seventy three into seventy three last में कितना बनना चाहिए था, नाइन, जो कि इसका नहीं है, तो ये इसका आंसर नहीं होगा, ये इसका वैल्यू नहीं हो सकता। सेवेंटी फाइव इंटू सेवेंटी फाइव होगा तो लास्ट में फाइव होना चाहिए था, जबकि यहाँ वन है, इसलिए ये भी इसका वैल्यू नहीं हो सकता। Then come to seventy seven into seventy seven, seven seven करके नाइन आएगा, जो कि मेरे को वन मिल रहा है, ये भी इसका वैल्यू नहीं होगा। अब सेवेंटी नाइन इंटू सेवेंटी नाइन करेंगे तो नाइन नाइन कितना होगा, वन, और सेवेंटी वन इंटू सेवेंटी वन से करके लास्ट में कितना आएगा, वन। तो वन यहाँ भी आएगा और यहाँ भी। तो मेरे पास दो ऑप्शंस है। मैं अभी आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं, एक्सप्लेन करने में टाइम लगेगा, दो चार एग्जाम्पल को थोड़ा सा समझ के करो, फिर आपको टाइम नहीं लगेगा जब आप एक बार सीख जाओगे। दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, बासठ सौ इकसठ सिक्स टू फोर वन का रूट ये सेवेंटी के स्क्वायर से ज्यादा है, एटी के स्क्वायर से कम है, पर ये लास्ट डिजिट इसका ऑड है, इस वजह से seventy one, seventy three, seventy five, seventy seven, seventy nine इसी में से किसी का स्क्वायर होगा। पर सेवेंटी थ्री का स्क्वायर क्यों नहीं होगा? क्योंकि सेवेंटी थ्री के स्क्वायर से नाइन आना चाहिए लास्ट में यूनिट डिजिट, सेवेंटी फाइव के स्क्वायर से फाइव आना चाहिए, सेवेंटी सेवन के स्क्वायर से नाइन आना चाहिए, जिसमें से मेरा कोई नाइन और फाइव लास्ट डिजिट नहीं है, मेरा लास्ट डिजिट क्या है, वन, तो वो सेवेंटी वन और सेवेंटी नाइन का ही स्क्वायर हो सकता है। इसका मतलब मेरे को यहाँ से क्या मिल सकता है, या तो सेवेंटी वन या फिर सेवेंटी नाइन। बट ये वैल्यू बासठ सौ इकतालीस, ये वैल्यू इसके नजदीक है, इससे दूर है, तो सेवेंटी वन का स्क्वायर इसी वजह से नहीं हो सकता और ये सेवेंटी नाइन का स्क्वायर होगा। इज इट क्लियर? ठीक है, दो चार पांच एग्जाम्पल से समझाऊंगा आपको, स्क्वायर रूट का कंसेप्ट जरूर अच्छे से सीख लेना चाहिए। अब एक नंबर लेकर के इसमें चलते हैं, द नंबर इज सिक्स एट एट नाइन। इसमें नंबर मैंने दिया है six eight eight nine, six eight eight nine.
इसका रूट मेरे को फाइंड आउट करना है। तो मैंने जैसे आपको बताया कि यहाँ वैल्यू 80 के स्क्वायर से ज्यादा है 6400, और 90 का स्क्वायर कितना होता है 8100। Then I need to check कि ये वैल्यू जो है 80 के स्क्वायर से तो ज्यादा है, 90 के स्क्वायर से कम है, और ये वैल्यू किसके नजदीक दिख रही है आपको, 80 के स्क्वायर के बिल्कुल नजदीक है, जबकि 90 के स्क्वायर से दूर है। 80 के स्क्वायर से नजदीक है और 90 के स्क्वायर से दूर है। और लास्ट डिजिट को देखो 9 आ रहा है, तो इसका मतलब इसकी वैल्यू 81 का स्क्वायर नहीं हो सकती क्योंकि ये ऑड नंबर है। 81 नहीं हो सकता, 85 नहीं हो सकता, 87 या 83। ये लास्ट डिजिट को देखें तो या तो ये 7 की वजह से आ रहा है या ये 3 की वजह से आ रहा है। क्योंकि ये 80 के नजदीक है इसलिए क्या होगा, 83 होगा, 87 नहीं होगा। ठीक है, एक तो एग्जाम्पल और बता देता हूँ। जैसे एक नंबर है 9216, इसका रूट निकालना है, 9216 का रूट निकालना है। 9216 का रूट निकालोगे भाई, इसमें आपको पता है कि ये वैल्यू 90 के स्क्वायर से ज्यादा है। ये दो आगे के डिजिट आपको बता देंगे, लास्ट के दो डिजिट आपको, लास्ट के दो डिजिट देखने हैं, वो आपको ये दिखाते हैं कि ये जो 6 आ रहा है ये किसकी वजह से आ रहा है। 6 आपका आ सकता है 4 के स्क्वायर से या 6 इंटू सिक्स के करके, 4 इंटू फोर से 6 आ सकता है या 6 इंटू सिक्स से। आगे के जो दो डिजिट्स हैं ये आपको क्लियर कर देंगे कि 92 किसके स्क्वायर के आसपास है, तो 9 के स्क्वायर के आसपास है, तो 9 के स्क्वायर से ज्यादा है क्योंकि 90 का स्क्वायर 8100 होता है और 100 का स्क्वायर हमारा कितना होगा, 100 100, मतलब दिस इज 10,000। तो ये वैल्यू जो है या तो ये किसका स्क्वायर होगा, दिस इज आई नो कि ये वैल्यू मेरे को छोटे वाले की तरफ लेना है, बड़े वाले की तरफ नहीं, मतलब 94 भी हो सकता है 96 भी, पर ये वैल्यू 9216 जो आ रहा है हमारा, ये वैल्यू इसके बिल्कुल नजदीक है, इसलिए मेरे को वैल्यू क्या लेना है इसमें 96। Is it clear everyone? 5 डिजिट के लिए वर्क करेगा, बिल्कुल भाई 5 डिजिट के लिए वर्क करेगा क्योंकि 38416 5 डिजिट का ही है, बिल्कुल है। बता देता हूं 38416 वाले क्वेश्चन पे ही आ जाओ भाई। इसमें 5 जो है आपका जो 5 है, ये 5 इस 5 को कट कर देगा, स्क्वायर रूट और, अ, जो फिफ्थ रूट है वो फिफ्थ पावर से कट गया। अब हमारे पास बचा कितना, 38416 का रूट, और इस पूरे का कितना बचा है अभी 1/2। तो thirty eight four, fourteen, uh, four, uh, four, four one six का रूट निकालना है, तो 38416 का रूट पहले निकालते हैं। इसमें जो वैल्यू लास्ट के दो डिजिट्स हैं, मैंने अभी लास्ट आपको एक्सप्लेन किया, लास्ट के दो डिजिट इसमें मेरे को बता देंगे कि ये लास्ट के दो डिजिट्स मेरे को किस डिजिट की वजह से प्राप्त हो रहा है? लास्ट का डिजिट सिक्स, ये मेरे को मिल सकता है फोर इंटू फोर की वजह से या सिक्स इंटू सिक्स की वजह से। एक बात। देन कम टू जो थ्री थ्री एटी फोर बचा, लास्ट के टू डिजिट एक साथ लेने हैं, जो बाकी बचा आगे आ गया। थ्री एटी फोर जो है वो थ्री एटी फोर आपका, अगर ये वैल्यू ट्वेंटी का स्क्वायर मैं देखूं, ठीक है, ट्वेंटी का स्क्वायर अगर मैं देखूं तो कितना होता है फोर हंड्रेड, ठीक है। देन कम टू, अगर यहाँ पे आपको <clears throat> नाइनटीन का स्क्वायर होगा तो कितना होगा थ्री सिक्सटी वन। तो ये वैल्यू जो है ट्वेंटी के स्क्वायर से नाइनटीन के स्क्वायर के बीच की ही वैल्यू है थ्री एटी फोर। ट्वेंटी का स्क्वायर फोर हंड्रेड, नाइनटीन का स्क्वायर थ्री सिक्सटी वन, तो ये वैल्यू three eighty four, three eighty four, three sixty one, four hundred के बीच में है। इसका मतलब मेरे को लोअर साइड में वैल्यू लेना होता है। लोअर साइड वैल्यू कौन सा है नाइनटीन, तो मेरे को वन नाइनटी फोर और वन नाइनटी सिक्स दो वैल्यूज मिल सकती हैं इसके अंदर से, है ना। तो बट मेरे को ये भी क्लियर हो रहा है इसके अंदर ये वैल्यू जो है थ्री एटी फोर जो है वो इसके नजदीक है या इसके नजदीक है। ये वैल्यू मेरी इसके नजदीक आ रही है फोर हंड्रेड के बिल्कुल, यहाँ से थ्री एटी फोर इसके बिल्कुल नजदीक है, तो इसका मतलब ये मेरे को यहाँ से वैल्यू कितनी मिलेगी वन नाइनटी सिक्स, ठीक हो गया। तो इसका जो रूट बनेगा वो बनेगा वन नाइनटी सिक्स। इस पूरे का फिर मेरे को वन बाई टू निकालना है, और ये किसका स्क्वायर होता है हम जानते हैं फोर्टीन का स्क्वायर होता है, तो fourteen is the right answer. अच्छा क्वेश्चन है, इसी वजह से मैं एक और एग्जाम्पल, एक इसी एग्जाम्पल को थोड़ा सा दोबारा एक्सप्लेन कर देता हूं। ये प्रश्न आपको दिया गया है फिफ्थ रूट के अंदर, ये पावर फाइव बटे में टू। सबसे पहले तो ये बताओ कि ये फाइव और ये फिफ्थ रूट कट जाएगा कि नहीं कट जाएगा। फिफ्थ रूट इसमें कैंसिल आउट हो गया, अड़तीस चार सौ सोलह रूट के अंदर है और इस पूरे का अभी भी वन बाय टू बाहर है। तो मेन मेरा मकसद क्या है, इसको सॉल्व करना। मैं बता रहा हूं आपको, जब भी किसी का स्क्वायर रूट निकालना है तो लास्ट के दो डिजिट्स अलग कर दो और बाकी जो वैल्यू बचे वो आगे ले लो। तो 16 जो है लास्ट का डिजिट मेरे को 6 दिख रहा है, तो 6 आता किससे है, 4 इंटू फोर से या 6 इंटू सिक्स से, दोनों में से किसी एक से। और आगे वाला जो 384 है भाई, वो 20 का स्क्वायर कितना होता है, 20 का स्क्वायर 400 होता है, 19 का स्क्वायर कितना होता है 361। तो ये वैल्यू तीन सौ चौरासी बीस और उन्नीस के बीच में ही तो किसी को लाई करती है। तो मैं इसको लोअर साइड में कितना लूंगा, उन्नीस। तो 194 और 196 में क्या आंसर होगा? अगर इतनी ही कंफ्यूजन है तो आप 400 के नजदीक है 384 या 384 361 के नजदीक है, तो मेरे को पता है कि 384 के बिल्कुल नजदीक है ये वैल्यू। तो ये वैल्यू इन दोनों का डिफरेंस देखो और इन दोनों का डिफरेंस देखो, 384 और 361 का डिफरेंस ज्यादा है, 384 400 का डिफरेंस कम है। तो ये 384 जो है थ्री एटी फोर जो है वो आपका फोर हंड्रेड के नजदीक है, तो मेरी वैल्यू जो है ट्वेंटी की तरफ जाती हुई दिखाई देती है, तो वन नाइंटी फोर इसलिए हम नहीं लेंगे क्योंकि वो वन नाइंटी फोर नाइनटीन के वन नाइंटी के नजदीक है, तो one ninety six will be the right answer for this value. अब वन नाइंटी सिक्स आ गया तो इसके अंदर फिर मेरे को वन बाई टू निकालना है, तो ये मेरे को फोर्टीन आंसर दे देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गए हैं, फोर्टीन फोर्टी फोर फाइव वन एट फोर दोनों का रूट है इक्वल टू twenty two into x. आपको बहुत बड़े बड़े रूट वाले क्वेश्चंस नहीं मिलेंगे, ठीक है। आपको कुछ ऐसी वैल्यूज जो हम डिस्कस जितने लेवल तक करेंगे उतने ही लेवल तक, क्योंकि हम उससे एक स्टेप ऊपर लेकर के चलते हैं आपका क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर आप आ जाओ सभी थर्टीन पे, फोर्टीन फोर्टी फोर लास्ट का डिजिट मेरे को पता लग रहा है भाई, फोर्टीन फोर्टी फोर ये फोर कैसे आया होगा? लास्ट के दो डिजिट एक साथ, आगे के दोनों एक साथ छोड़ने होते हैं। ये फोर्टी फोर में जो फोर आ रहा है लास्ट में, टू इंटू टू से करने से आता है या एट इंटू एट से करने से आता है, ठीक है। देन कम टू, और ये जो वैल्यू है फोर्टीन, ये थ्री के स्क्वायर से क्या है ज्यादा और फोर के स्क्वायर से कम है। फोर्टीन थ्री के स्क्वायर से ज्यादा और फोर के स्क्वायर से कम है, तो मैं लोअर साइड में थ्री को लेके चलूंगा, इसलिए यहां से वैल्यू या तो बत्तीस हो सकती है या अड़तीस, ठीक है। बट मेरे को ये पता है कि ये वैल्यू आपको थर्टी के स्क्वायर से फोर्टी के स्क्वायर के बीच में लाई करती है, नौ सौ और सोलह सौ, तो वैल्यू सोलह सौ के पास में है ना, तो थर्टी एट इसका वैल्यू लिया जाएगा। ऐसे ही इसको देखो इक्यावन चौरासी को, इसके लास्ट दो डिजिट हमारे को चार कैसे देंगे, या तो दो से या आठ से। अब उसके बाद इक्यावन कैसे मिलेगा, सेवन के स्क्वायर से फोर्टी नाइन आता है और एट के स्क्वायर से सिक्सटी फोर, पर लोअर साइड सेवन लेना होगा, तो सेवेंटी टू और सेवेंटी एट में से कोई एक। पर ये वैल्यू सेवेंटी से एटी के बीच में लाई करती है, फोर्टी नाइन हंड्रेड से सिक्सटी फोर के बीच में, तो भाई यहाँ मैं इसका वैल्यू क्या लेके चलूंगा, सेवेंटी टू, ट्वेंटी टू इस साइड है और x, तो थर्टी एट यहाँ से और सेवेंटी टू यहाँ से वैल्यू आ गई एक सौ दस बटे में कितना बाईस बराबर में x, ये वैल्यू कट करके वैल्यू कितना दे देगा फाइव। तो ये हमारा राइट आंसर इसके अंदर हो गया। कुछ अच्छे क्वेश्चंस बचे हुए हैं वो रह जाएंगे तो आपके लिए प्रॉब्लम रहेगी। अच्छे क्वेश्चंस मिस मिस मत करो, फर्स्ट क्लास तो सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, आपका रिदम बनेगा, इससे इंटरेस्ट बनेगा। कोई भी क्वेश्चन आपको ऐसा मिले, कोई भी प्रश्न आपको ऐसा मिले, जैसे आपको मिले root of twelve, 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 up to up to infinity. Question बिल्कुल सिंपल, इसको करने का तरीका जो हमारे को नाइन्थ क्लास में दिया जाता था, इस पूरे को माना जाता था x के बराबर, root of twelve, root of twelve, root of twelve up to infinity बराबर x दी। इसको मैंने पूरे को x के इक्वल मान लिया क्योंकि मेरे को इसका वैल्यू निकालना है।
अब मैं इन्फिनिटी से क्या अंडरस्टैंड करता हूं? इन्फिनिटी से मेरा मतलब है भाई, इन्फिनिटी का मतलब है कि एक वैल्यू बहुत बार रिपीट हो रही है, root twelve root twelve root twelve root twelve चलता जा रहा है। रूट ट्वेल्व अगर चलता ही जा रहा है तो ये इन्फिनिटी तक जा रहा है, मतलब बहुत तक जा रहा है। तो अगर मैं इसमें से कोई एक टर्म यहां से निकाल भी दूं, पहले वाली टर्म निकाल भी दूं, तो इसको भी अगर मैं हाइड कर दूं रूट ट्वेल्व पहले वाले को, तो बाकी पूरा का पूरा भी तो मेरा x के बराबर ही दिख रहा है। इसको मैं थोड़ा सा और ओपन कर दूंगा, जा तो सेम ही रहा है, root twelve root twelve root twelve. देखो इन्फिनिटी का मतलब क्लियर करो, इन्फिनिटी का आ, मतलब देखो, अगर किसी व्यक्ति के पास पैसा है, दौलत है, कोई कहेगा कि ये व्यक्ति करोड़पति है, कोई कहेगा कि ये अरबपति है, कोई ये कहेगा इसके पास इतना पैसा है यार गिना ही नहीं जा सकता। तो वही होता है इन्फिनिटी, कि गिना तो जा सकता पर गिना नहीं जा सकता। जैसे आसमान में तारे, आप उसको काउंट करना शुरू करोगे, काउंट तो आप कर रहे हो पर आप एंडलेस है वो चीज, इसलिए आप उसको काउंट नहीं कर पा रहे। तो बहुत ज्यादा infinity, I think it is clear. ठीक है, चलो मैंने root twelve root twelve root twelve में से सिर्फ एक रूट बाहर निकाला, जो जिसके ऊपर मैंने सर्कल किया, इस पूरे को भी मैं x कह सकता हूं। तो इसका मतलब मेरे पास जो वैल्यू आई root of twelve x equal to x हो गया। अब मैं दोनों तरफ स्क्वायर करूं तो क्या होगा, x का square equal to twelve x. अब x से x काट दूंगा तो x का वैल्यू कितना आ गया, बारह, नॉट काउंटेड, बिल्कुल बारह इसका आंसर आ गया। एक एग्जाम्पल और बताता हूं, Root of seven root of seven root of seven root of seven up to up to infinity, इस पूरे को मैं x के बराबर मान लेता हूं। X के बराबर मान करके अगर मैं इसमें से सिर्फ एक टर्म को, पहली टर्म को हटा दूं, मतलब हटाना नहीं है, एक बार के लिए इग्नोर करना है कि वो अगर एक टर्म निकाल भी दी जाए बीच में से तो बचा हुआ भी तो x के बराबर होगा। तो ये पूरा जिसके ऊपर मैंने सर्कल किया है ये x ही तो होगा। तो root of seven x is equal to x, दोनों तरफ वर्ग करिए, x का square equal to seven x, x से x कैंसिल आउट होकर के, एक मिनट, x से x कैंसिल आउट होकर के आपको x का वैल्यू कितना मिलेगा, सेवन। अब मेरे सामने अगर कोई भी क्वेश्चन इस तरह का आएगा तो कर लोगे ना, एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आपको सीधा आएगा, बताना, कॉन्फिडेंस रखो, ओवर कॉन्फिडेंस नहीं। Root thirteen root thirteen root thirteen up to up to infinity जा रहा है, आंसर कितना, आंसर कितना, Thirteen, very good. देखा root thirteen, root thirteen, root thirteen up to infinity, कुछ नहीं करना मेरे भाई, थर्टीन इज द आंसर। ठीक हो गया। अब आ जाओ आप इसके अंदर नेक्स्ट क्वेश्चन पे, इसका भी बता दो भाई। Root of five, root of five, root of five, root of five, इसका आंसर क्या होगा? देखो अगर इसी प्रश्न को मैं इंफिनिटी तक ले जाऊं, एक बार आओ सभी ध्यान देना इस पे, इसको अगर मैं इंफिनिटी तक ले जाऊं तो ये वैल्यू कितनी देगी? फाइव देगी मेरे को। ठीक है, अगर ये इंफिनिटी तक होता तो फाइव ही होता, अगर ये इंफिनिटी तक नहीं है तो ये फाइनाइट रूट है ना, चार रूट ही है बस, एक रूट फाइव, उसके ऊपर रूट फाइव, उसके ऊपर रूट फाइव, उसके ऊपर रूट फाइव, चार बार है। तो अगर मैं इसको x के इक्वल रखूं, स्क्वायर करूं, फिर स्क्वायर करूं, फिर स्क्वायर करूं, तो आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। अगर एक्सप्लेनेशन रहेगी तो बहुत लेंदी रहेगी, अवॉइड करो एक्सप्लेनेशन पे। तरीका मैं बता रहा हूं, x के बराबर मानो, स्क्वायर करो, फिर स्क्वायर करो, फिर स्क्वायर करो, फिर स्क्वायर, क्योंकि चार बार रूट है, जब ही हटेगा, लेंदी हो जाएगा एक्सप्लेनेशन से। शॉर्टकट बता रहा हूं, इसका शॉर्टकट सीख लो, शॉर्टकट सीख लो, काम आएगा। Root of five, root of five, root of five, root of five, जो नंबर अंदर दिया हुआ है फाइव, उसको तो बाहर निकाल दो सबसे पहले, और उसके ऊपर कर दो टू की power n minus one upon two की पावर एन। फाइव तो बेस में रखना है, जो नंबर अंदर होगा उसको बेस में रखना है, उसके बाद टू की पावर ही रखनी है, टू की power n, n represent the number of roots, जितनी बार रूट दिया गया है वो आपको लेना है। टू की power n minus one upon two की पावर एन, ठीक है। तो फाइव, एन नंबर ऑफ रूट बताओ कितनी बार है बच्चों, चार बार है, एक दो तीन चार, वन टू थ्री फोर, तो टू की power four minus one upon two की पावर फोर, तो फाइव की पावर कितनी हो गई, टू की फोर कितना, sixteen minus one, fifteen by sixteen. ये मेरे बच्चों आंसर आ गया। Next question, root seven, root seven, root seven, two की सेवन को बेस में लेना सबसे पहले, तो सेवन को बाहर निकाल दो। अब सेवन की पावर टू की power n minus one upon two की एन, अब ये टू की n minus one upon two की एन तो हर क्वेश्चन में सेम चलेगा, ऐसे जितने भी हैं जो फाइनाइट लिमिट तक हैं, ऐसे सभी क्वेश्चंस तक आपको टू की n minus one upon two की एन लेना ही है। तो सेवन की पावर कितनी हो जाएगी, टू की three minus one upon two की थ्री, सेवन की पावर कितनी, eight minus one, seven upon eight, that is the answer. एक क्वेश्चन और बताओ, root thirteen, root thirteen, root thirteen, thirteen base में होगा, टू की power n minus one upon two की एन तो सब में कॉमन है ही, तो टू की पावर कितनी है, थ्री, टू की three minus one upon two की थ्री, थर्टीन की पावर कितनी हो गई, सेवन बाय एट, आंसर आ गया खटाक। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं जो आपको पजल कर रहा था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं भाई। इसमें मैंने दो क्वेश्चंस आपको दो टाइप से बता दिए, ठीक है। नेक्स्ट टाइप पे मूव कर रहा हूँ, टाइम भी अबाउट टू फिनिश है, तेजी से देख लो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तीन चार क्वेश्चन एक जैसी शक्ल के हैं, कंफ्यूज कर सकते हैं, कंफ्यूज नहीं होना क्योंकि मैं आपको एक एक करके तीनों चारों चीजें क्लियर कर रहा हूँ। Root twenty, root twenty, root twenty, root twenty up to up to infinity that is given. मेरे बच्चे इसमें अगर रूट ट्वेंटी था, रूट ट्वेंटी था, रूट ट्वेंटी था, अप टू इन्फिनिटी था, दोनों की शक्ल में कुछ अंतर है कि नहीं है? Root twenty, root twenty, root twenty up to infinity चल रहा है, तो इसका आंसर ट्वेंटी पक्का होगा, जो मैंने अभी लास्ट एक्सप्लेन कर दिया। जो क्वेश्चन मैंने अभी दिया है उसमें तो प्लस माइनस आ गया, आ गया ना प्लस माइनस, तो प्लस आ गया। अभी प्लस की बात करते हैं, माइनस भी क्यों बोला मैंने, प्लस की बात करते हैं। ऐसे क्वेश्चन में आपको 99% जो मिलेगा ऐसा नंबर ही मिलेगा जिसमें 20 जो है या कोई भी नंबर दिया हुआ है वो दो कंसेक्यूटिव नंबर्स में, दो लगातार नंबर्स में ही टूटेगा। जैसे 20 को तोड़ना है तो चार गुना पांच में तोड़ो, तो बड़े वाला जो नंबर है वो इसका आंसर होगा, ठीक है। तो five is the answer. Root twenty, root twenty, root twenty. अब मान लो अगर मैं कहूं यहाँ पे अगर है 56, root fifty six, root fifty six, root fifty six up to up to up to up to infinity. गलती तो भाई मेरे से भी हो जाती है, तो आपको इस चीज में ज्यादा टेंशन नहीं लेनी है। 56 है, इसको दो नंबर्स में ब्रेक कर दो, क्या सात और आठ, सात और आठ में ब्रेक कर दिया। मैं क्या कह रहा हूं, ये दो नंबर में हमेशा टूटेगा, वो एक्सेप्शनल केस है जहां नहीं टूटेगा, वो भी चाहो तो मैं बता दूंगा, बट अभी के लिए आप बात करो कि ये नंबर हमेशा आपको ऐसा मिलने वाला है, ये दो नंबर्स में ब्रेक हो जाएगा। ब्रेक करना है दो लगातार नंबर्स के अंदर। तोड़ने को तो मैं इसको दो गुना अट्ठाईस भी लिख दूं, चार गुना चौदह भी लिख सकता हूं, सात गुना आठ भी लिख सकता हूं, पर मेरी प्रेफरेंस किस पे है? मेरी प्रेफरेंस है लगातार दो नंबर्स पे। लगातार दो नंबर्स कौन कौन से हैं? वो है सात गुना आठ, ठीक है। तो सात गुना आठ में से आठ इसका आंसर होगा क्योंकि ये बड़े वाला है। मिनिमम नंबर, मिनिमम नंबर के बारे में भी रहस्य बताऊंगा, ये तो बहुत रहस्य में है चीज। छोटे नंबर को छोड़ दे भाई, बड़े पे ध्यान दे, बड़े वाला इसका आंसर होगा। इसके पीछे की कहानी भी चाहोगे तो वो भी समझा दूंगा कि आया कैसे। देखो, root of 56 plus root of 56 plus root of 56 up to up to infinity, एक तो ये, दूसरा root of 56 minus root of 56 minus root of 56 और यहाँ पे minus root of 56 up to up to infinity चल रहा है, ठीक है।
प्लस माइनस का डिफरेंस है। करना क्या है, दोनों में सेम तरीका लगाना है। छप्पन को तोड़ दो सात गुना आठ, यहाँ भी छप्पन को तोड़ दो सात गुना आठ, seven into eight seven into eight. तो जिसमें प्लस है उसमें आठ आंसर है, जिसमें माइनस है उसमें सात आंसर हो जाएगा छोटे वाला। कुल मिला के इसका निष्कर्ष क्या है, कंक्लूजन क्या है, जो नंबर अंदर रूट के अंदर मिलेगा, रूट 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 करके इन्फिनिटी तक जा रहा होगा, उस नंबर को दो कंसेक्यूटिव लगातार नंबर्स में तोड़ना है। बड़े वाला नंबर आंसर होगा प्लस वाले साइन के केस में, माइनस वाले साइन के केस में छोटे वाला आंसर इसका होगा सेवन। ठीक है, तो सेवन इसका नीचे वाले केस में आंसर हो जाएगा। अब इसका एक्सप्लेनेशन देख लो, एक्सप्लेनेशन भी बता देता हूँ इसका। ठीक है, अगर मेरे को यहाँ मिले root of twelve plus root of twelve plus root of twelve up to up to infinity. ठीक है, मैंने बताया यहाँ पे अगर बीच में प्लस का साइन ना हो तो ट्वेल्व आंसर, अगर बीच में प्लस का साइन आ गया तो मेरे को क्या करना है, थ्री इंटू फोर करके फोर इसका आंसर आ जाएगा। पूरे को एक्स के इक्वल मान लो, जैसे मैंने लास्ट बिना साइन वाले क्वेश्चन को एक्सप्लेन किया, इसको भी सेम एक्सप्लेन कर रहा हूं। इसमें आपका पूरी वैल्यू को एक्स के इक्वल मान लो, ये जो अंदर है जिसको मैं सर्कल कर रहा हूं, इस पूरी वैल्यू को भी आप x का नाम दे दो, तो ये क्या बना, root of twelve plus x equal to x. ठीक है, दोनों तरफ स्क्वायर कर दो तो x का square equal to x plus twelve हो गया। ठीक है, अब क्या, x का square minus x minus twelve equal to zero, x का square minus four x plus में three x minus twelve equal to zero, इसका फैक्टर हो गया x x minus four plus में three into x minus four equal to zero, x is equal to four, x equal to minus three. क्योंकि ये प्लस वाली बात चल रही है तो माइनस वाला मैं एक्सेप्ट नहीं करूंगा, इसलिए प्लस वाला फोर इसका आंसर हो जाएगा। एक्सप्लेनेशन की मेरे भाई जरूरत नहीं है, फोकस करो आप सीधे सीधे। कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिनके लिए आपको शॉर्टकट चाहिए होता है, ये ऐसा ही उसमें से क्वेश्चन है। चलो मैं एक्सप्लेन कर देता हूं जो कुछ ऐसा क्वेश्चन जिसमें आपका फैक्टराइज नहीं होगा। ठीक है, root of five plus root of five plus root of five plus up to up to infinity. Multiplication fast कैसे फास्ट करें, एक ही दिन में कैसे बता दूं भाई सब कुछ, मेरे पे विश्वास रखना। दस बज गए, कोई नहीं, दो मिनट तो ले लेंगे, है ना। आप इसमें बताओ, root five root five last question ये एक्सप्लेन कर रहा हूं। आप इसमें root five root five root five root five इसमें चल रहा है, up to up to infinity चल रहा है, तो आपको इसके अंदर आंसर बताना है क्योंकि ये फैक्टराइज नहीं हो रहा। Root five root five root five up to up to infinity होता तो आपको पता है ना क्या आंसर है, फाइव, पता लग गया, ये मैं बता चुका हूँ। Root five root five root five तीन बार होता तो पांच बेस में आ जाता, टू की power n minus one upon two की पावर एन, मतलब फाइव की पावर कितनी, सेवन बाई एट इसका आंसर। ये दोनों क्लियर है ना, इसमें साइन नहीं है, इसमें साइन नहीं है, ये इनफाइनाइट तक है, ये फाइनाइट है। अब मैं बात कर रहा हूं जिसमें प्लस माइनस हो और वो इनफाइनाइट तक जाए और वो नंबर आपका फैक्टराइज भी नहीं हो रहा, तो सीधा शॉर्टकट लिख लो, ज्यादा एक्सप्लेनेशन में मत पढ़ो इसकी, सीधा बता रहा हूं कि आपको इसमें क्या करना है। फोर एक्स प्लस वन का root plus one upon two, ये आपको लिखना है इसके अंदर, ठीक है, ये लिख लो। X का मतलब क्या है, वो नंबर जो अंदर मेंशन है। लास्ट क्वेश्चन भाई, प्यार से आराम से देखो, लास्ट क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ, root five plus root five plus root five up to up to infinity. तो ये बात चल रही है, इसका मेरे को अगर वैल्यू देना है ना 99%, जिसके बाद इसकी मैं आपको बता रहा हूँ, गारंटी दे रहा हूँ कि क्वेश्चन आपके एग्जाम में एकदम इतना ज्यादा आसान नहीं है देना, देने वाले के लिए, तो वो फैक्टराइज वाला ही आपको देगा। जानना है, मैं आपको नॉलेज के लिए बता रहा हूँ कि root five plus root five plus root five up to infinity चल रहा है, तो ये वैल्यू इस तरह से इसमें एक्स का वैल्यू मतलब पांच पुट कर दो, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो क्या होगा इसका answer, four into five plus one plus one by में two, root twenty one plus one by में टू, ठीक है, रूट इक्कीस जमा एक बाय में टू, ठीक है, समझ आ गया फोर कैसे आया। ये शॉर्टकट है, इस पूरे की अगर एक्सप्लेनेशन चाहिए ना तो पूरे को एक्स मानो, इस पूरे को फिर एक्स का नाम दो, इस पूरे का स्क्वायर करो, इस पूरे को फैक्टराइज करोगे नहीं होगा, फिर आप minus b plus minus root b square minus four a c upon two a से इसको सॉल्व करोगे। बहुत लंबा तरीका है, ठीक है, कोशिश करो जो मैं समझा रहा हूं यही आपके लिए बेस्ट है। इसमें माइनस हो तो आप क्या करो, इसके अंदर जहां अगर मान लो यहाँ माइनस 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 आ जाए तो कुछ नहीं करना है, root of four x plus one same आएगा, माइनस वन अपॉन टू आ जाएगा, और कुछ नहीं करना। मेरे प्यारे बच्चों आज के लिए इतना बहुत है। आप इन सभी क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना अच्छे से, आपके सभी क्वेश्चंस मदद करेंगे। गुरु पे विश्वास रखो, मैं आपको बहुत अच्छी चीजें सिखाने वाला हूँ। एक ही सेशन में सब कुछ नहीं, सहजता और पेशेंस बनाए रखिए भाई। आप सभी का धन्यवाद, आप सभी ने बहुत अच्छे से सुना मेरे को। Thanks for today.